Hello everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains and very very happy Sunday to you people. Uh, I hope you are enjoying your day. पर यहाँ पर अब मैं आ गई हूँ थोड़ी सी आपके मजा में खलल डालने के लिए। आज क्लास 11th वालों के लिए है। uh, आज मैं कोई आपको लोड का चैप्टर नहीं पढ़ाने वाली हूँ, मैं कोई आपको लोड दिमाग में नहीं देने वाली हूँ, मैं कोई नई चीज़ नहीं पढ़ाने वाली हूँ। नई चीज़ हम मंडे को स्टार्ट करेंगे, एक नया चैप्टर। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी NCERT बूटी of respiratory system. We have completed the digestive system, we have completed the animal kingdom NCERT बूटी. Now we are going to start the NCERT बूटी of the respiratory system. Respiratory system, excretory system और सर्कुलेटरी सिस्टम इनकी बची हुई है, तो एक एक करके संडे वनडे के दिन में आपको ये भी कंप्लीट कराऊंगी ताकि NCERT पोर्शन आपका कंप्लीट हो जाए। नेक्स्ट जो चैप्टर शुरू होगा वो फिजियोलॉजी का ही चैप्टर शुरू होगा, because I have to complete first human physiology, then will start with the animal plant kingdom. Animal kingdom तो हो गया है, एक बार ये पूरी यूनिट खत्म करके फेंक देते हैं, उसके बाद फिर अपन प्लांट किंगडम से शुरू करेंगे। दूसरी बात, एक चीज मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं बच्चों कि कोई भी पोर्शन आपका छूटा हुआ नहीं है, चाहे मिनरल्स हो, चाहे विटामिन हो, चाहे कुछ भी हो। इवन एक ही चीज को मैंने दो दो तीन तीन बार अलग अलग तरीके से रिवाइज करवा के भी पढ़ाया है, तो हर कुछ आपको रट जाना चाहिए, ये मेरी उम्मीद है आपसे, ठीक है। Now let's start. आज हम लोग शुरू करने वाले हैं the NCERT portion of the respiratory system. In this session we are going to take the NCERT from the page number six, uh, 268 to 276. इसके एक एक शब्द के बारे में आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। कुछ भी नहीं है, it's just a revision. अगर जिस बच्चे ने रेस्पिरेटरी सिस्टम के लेक्चर्स अच्छे से देखे होंगे वो सब ये धीरे धीरे सुनता जाएगा। बस कान में ईयरफोन लगाइए या फोन जो जिससे भी आप वीडियो देख रहे हैं उसको सामने रखिए और धीरे धीरे सुनते जाइए, बस सुनते जाइए। ये वीडियो जो है वो टेंथ क्लास बच्चों के लिए भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा, तो अगर आप फ्री हैं तो आप देख सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. क्या है, सबसे पहले NCERT सब लोग लेकर बैठेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि अगर मैं आपको NCERT पढ़ा रही हूं तो आपके हाथ में NCERT होनी चाहिए, क्योंकि अगर NCERT नहीं तो जीवन बर्बाद है आपका। आपको NEET देने जा रहे हैं, अगर आपको NCERT नहीं आती तो उससे भी ज्यादा जीवन बर्बाद है। तो अगर आपको जीवन बर्बाद नहीं करना है तो NCERT आपने पढ़ी है। लास्ट क्लास में हमने डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन कंप्लीट कर लिया था, आज हम शुरू कर रहे हैं breathing and exchange of gases, ठीक है, of the NCERT portion. We have completed already the breathing and exchange at every level, ठीक है। So let's start. जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा था, मैं सब कुछ समझा रही हूँ आपको। I am not that kind of person who is going to read everything. मैं ऐसी नहीं हूँ और ना मैं ऐसा कर सकती हूँ और ना ऐसा करना चाहिए। इस पोर्शन में जो लिखा है मैं उसको आपको सीधा सीधा पहले समझा रही हूँ वो क्या है। रीड तो आप खुद भी कर सकते हो ना भैया, इतने अच्छे बच्चे हो, प्यारे प्यारे बच्चे हो, मेरे लाला हो तुम, तुम सब पढ़ सकते हो। तो मैं सिर्फ आपको समझाऊंगी कि इस पोर्शन का मतलब क्या है। जैसा कि हम लोगों ने पहले ही पढ़ा था कि हम ऑक्सीजन को यूटिलाइज करके कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को तोड़ते हैं इन द सिंपलर मॉलिक्यूल, जिसे आप ऑक्सीडेशन कह सकते हैं, ठीक है। सो, हमने पहले ही पढ़ा था कि डाइजेशन प्रोसेस से हम किसी भी कॉम्प्लेक्स चीज़ को सिंपलर फॉर्म में तोड़ते हैं और वो सिंपलर फॉर्म ग्लूकोज का is the simpler form of carbohydrate, ठीक है, और amino acid is the simpler form of glucose is the simpler form of carbohydrate, amino acid is the simpler form of that protein, fatty acid and glycerol is the simpler form of fat, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये है कि हमें ये पता है कि ये सब मॉलिक्यूल जो अपन लोग तोड़ रहे हैं ना बच्चों, ये बिना ऑक्सीजन के नहीं टूट सकता। टूट तो सकता है क्योंकि there are two modes of respiration, aerobic and anaerobic. उसमें वो लेक्चर आप लगा के देख सकते हैं। जहां जहां पर भी जो जो लेक्चर आपको देखने हैं ना, जो मेरा प्लेलिस्ट बना हुआ है रेस्पिरेटरी सिस्टम का, मैं आपको वहां पर बताऊंगी, वो आप देख लीजिएगा आज, क्योंकि संडे का दिन है। आप ये चैप्टर आज कंप्लीट करके फेंक दीजिए, किनारे हो जाए, ठीक, पूरा करके खत्म करिए। ओके, नाउ क्यों कर रहे हैं हम लोग ये काम, क्यों कर रहे हैं? अभी सुबह आके अशोक भैया ने देर दबा के नाश्ता किया, क्यों किया? क्योंकि ताकि उनको पूरा दिन जो है मेरी आवाज़ झेलने के लिए और जो मैं बकवास कर रही हूँ उसे सुनने के लिए एनर्जी चाहिए, ठीक है। So we always use to break the complex molecule into the simpler one in the presence of oxygen to derive the energy to perform various functions, जैसे कि बोलना, जैसे कि सुनना, जैसे सुनना भी एक बहुत बड़ी आर्ट है बच्चों, ठीक है। उसके बाद इस पूरी प्रोसेस से निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि हमारे लिए हार्मफुल होती है। कैसी होती है? हार्मफुल होती है। बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड आपके बॉडी में नहीं होना चाहिए, ठीक है, ओके। और उसके बाद इस प्रोसेस से जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड है वो रिलीज हो जाती है। ये एक कैटाबॉलिक रिएक्शन होती है। क्या होता है, क्या समझाया था, क्या पढ़ाया था, बहुत दिन हो गए ना देखे, इसीलिए मैंने आज रेस्पिरेशन का रिवीजन रखा है, ताकि जो चैप्टर मैंने पढ़ा दिया कम से कम संडे को उसको रिवाइज करवा दूं, तो थोड़ा सा ये रहेगा कि एग्जाम आने वाला है, रेस्पिरेशन को नहीं हटाया गया है। मैं पहले ही बता दे रही हूँ, जो इलेवेंथ क्लास का बच्चा एग्जाम देने वाला है अभी स्कूल एग्जाम, वो हटाया नहीं गया है। ये it just a revision class, दो घंटे के आसपास की ये क्लास होने वाली है, शायद दो घंटे में आपको पूरा रेस्पिरेशन का रिविजन हो जाएगा। तो रेस्पिरेशन एक कैटाबॉलिक प्रोसेस होती है, ओके। कैटाबॉलिज्म का मतलब ये है कि if you are breaking something, okay, so catabolism is a process जब आप किसी भी चीज को तोड़ते हैं। थोड़ी आज की क्लास पेस में चलेगी, ऐसा नहीं कि धीरे धीरे सो सो के पढ़ाऊंगी मैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये शिकायत रहती है कि मैडम आप एक ही चीज़ को दस बार रिपीट करते हैं। अब एक बार बोलते हैं तो बोलते हैं दस बार बोलिए, और जब दस बार बोलते हैं तो बोलते हैं एक बार बोलिए। क्योंकि ये मैं ऑलरेडी पच्चीस सौ बार एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, इसलिए आज मैं थोड़ा तेज पढ़ाऊंगी, थोड़ा सा कुर्सियों की पेटियां बांध के, कान को अपने स्क्रीन में गड़ा के, आंखों को गड़ा के, कान को घुसा के सुनिएगा। रेस्पिरेशन एक कैटाबॉलिक प्रोसेस होती है, इसमें आप किसी भी चीज को तोड़ते हैं, चाहे वो प्रोटीन हो, चाहे वो फैट हो, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है, ओके। तो respiration is a catabolic process जिसमें आपको तोड़कर एनर्जी निकालनी है। इस प्रोसेस से आपको कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा, जो कि एक हार्मफुल गैस होती है। इसे हम एक्सहेलेशन द्वारा, प्रोसेस के द्वारा बाहर करेंगे। जब आप किसी चीज को तोड़ते हो तो यू नीड सम ऑक्सीजन, तो आप ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तोड़ते हो।
ओके, डन। ओके, तो क्या लिखा हुआ है इसमें? It is therefore evident that O2 has to be continuously provided to the cells and CO2 produced by the cell have to be released out. इस तरीके से हमें इससे अब ये एविडेंस मिलता है कि जो O2 होता है वो कंटिन्यूसली सेल्स को दिया जाता है और सेल से कार्बन डाइऑक्साइड निकाला जाता है। ऑक्सीजन का इस्तेमाल हम किसी भी चीज़ को तोड़ने में करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जब हम किसी चीज़ को तोड़ लेते हैं तो उससे बाहर निकलती है, ठीक, और उसे हमें बाहर कर देना पड़ता है। Okay, this process of exchange of O2 from the CO2 produced by the cells called as breathing. जब आप सेल को O2 देते हैं और CO2 बाहर निकलती है तो मतलब जब आप O2 ले कैसे रहे हो, यू आर डूइंग लाइक, हाँ, और जब आपकी सेल CO2 प्रोड्यूस करती है यू आर डूइंग लाइक, ठीक, तो ये प्रोसेस क्या है? Breathing. तो continuous exchange of gases is called as breathing. Okay, तो आपकी बॉडी में कोई भी गैस, कोई भी क्या, दो ही गैसेस का एक्सचेंज अभी हम लोग पढ़ रहे हैं। So whenever you are exchanging your gases like O2 and CO2 by the process of breathing, ठीक है, डन। बट बट यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान से देखनी है। कॉमनली NCERT में ऐसा लिखा हुआ है, कॉमनली Breathing को ही हम रेस्पिरेशन कहते हैं। ये आपके NCERT का पॉइंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है NEET में भी, पर इन दोनों में कॉमनली बेसिक डिफरेंस होता है। Breathing में आप सिर्फ गैसेस को एक्सचेंज करते हैं, इवन Breathing और रेस्पिरेशन का अंतर भी मैंने आपको पढ़ाया है। Breathing में आप क्या करते हैं, गैसेस को एक्सचेंज करते हैं, जबकि रेस्पिरेशन में आप ऑक्सीजन को इस्तेमाल करके किसी भी न्यूट्रिएंट को तोड़ते हैं। मेरी बात समझे आप? Breathing में आप किसी भी चीज का एक्सचेंज करते हैं, जबकि आप रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके न्यूट्रिएंट्स को तोड़ते हैं। पर commonly respiration is a part of breathing, क्यों, and breathing is a part of respiration, इसलिए कलेक्टिवली हम दो इन दोनों को एक जैसा ही मान लेते हैं, क्योंकि बेटा जब सांस ही नहीं लोगे, ऑक्सीजन ही नहीं लोगे, तो तोड़ोगे कैसे, खाक तोड़ोगे, ठीक है। और तुम्हारे, तुमने जब किसी चीज़ को तोड़ा ही नहीं, तुमने जब किसी चीज़ से एनर्जी निकाली ही नहीं, तो सांस लेने का कोई मतलब ही नहीं है। तो इसलिए breathing is the part of respiration and respiration is the part of breathing, इसलिए दोनों भाई बहन है, सीता और गीता है, ठीक है। सीता गीता को आप अलग नहीं कर सकते, इसलिए NCERT ने सोचा कि Breathing को कॉमनली हम रेस्पिरेशन कह देते हैं। पर दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आया। Place your hands on your chest and you can feel the chest moving up and down. You know that it is due to the breathing. How do we breathe? Respiratory organs and mechanism of breathing described in the following section of this chapter. छाती पर हाथ रखो, छाती फूलती और पिचकती रहती है। क्या मैकेनिज्म है, कौन कौन इन्वॉल्व होता है, वो आज के लेक्चर में हम सीखेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलो आ जाओ। सबसे पहले हम बात करते हैं किसी भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन के बारे में बच्चों, ठीक है।
हर ऑर्गेनिज्म में अलग अलग प्रकार का रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है। लेक्चर सेपरेटली मैंने बना रखा है, तो अगर किसी को इमेजेस, जीआईएफ्स ये सब देखने हैं तो लेक्चर आप जाके अटेंड करो, ठीक है। क्योंकि मैं इसमें सिर्फ NCERT ही, I am restricted to NCERT। बोलने का मन तो मेरा बहुत कुछ करता है, पर ऑलरेडी मैं पहले इस चैप्टर में बोल चुकी हूँ, इसलिए मैं बार बार नहीं बोलूंगी क्योंकि वो टाइम वेस्ट है, ठीक है। नाउ रेस्पिरेटरी ऑर्गन के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। हर ऑर्गेनिज्म में रेस्पिरेटरी ऑर्गन एक जैसा हो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, बस मोड ऑफ एक्शन जो है वो एक जैसा ही रहेगा। हर हर ऑर्गेनिज्म को जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, चाहे मैं हूं, चाहे आप हैं, चाहे कोई भी हो। अगर कोई सजीव है, कोई लिविंग है, तो मतलब उसे ऑक्सीजन जीवन जीने के लिए चाहिए है, ठीक है, ओके। पौधों को आप छोड़ दीजिए, बात अलग है उनकी, ओके। तो इन सब को जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन चाहिए है, पर हर ऑर्गेनिज्म में ऑक्सीजन लेने का मैकेनिज्म, मतलब मैकेनिज्म भी सेम है, बस ऑक्सीजन लेने का ऑर्गन अलग अलग है, ठीक है। जैसे हर किसी के पास लंग्स नहीं होता। आप लोगों ने पूरा एनिमल किंगडम पढ़ा जिसमें मैंने आपको हर ऑर्गेनिजम्स का रेस्पिरेटरी ऑर्गन अलग अलग बताया। एनिलिडा तक मैंने आपको क्या बताया था कि they have skin, some of them have book gill, some of them have book lung, some of them have buccopharyngeal cavity. तो हर ऑर्गेनिज्म, जो भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स हो सकते हैं रेस्पिरेशन के लिए, ठीक है। चलो, तो जितने डिफरेंट ग्रुप्स होंगे उतने <clears throat> कहाँ पर वो रहते हैं, उनका बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, उसके आधार पर we have different types of respiratory organ. जैसे कि लोअर इन वर्टिब्रेट्स जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं होती, जैसे स्पॉन्जेस होते हैं ये, सिलेंट्रेट्स होते हैं ये, फ्लैटवर्म्स होते हैं ये, ये सब लोगों को किसी भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन की जरूरत नहीं होती बेटा। ये लोग अपनी बॉडी में डायरेक्टली ऑक्सीजन का transport from the body surface कर सकते हैं, क्योंकि बॉडी बहुत छोटा है इसलिए इनको कोई जरूरत ही नहीं है, तो डायरेक्टली ऑक्सीजन डिफ्यूज करके अंदर ले लेते हैं। इनका स्किन मॉइस्चर में रहता है। ऐसे भी ये coelenterate, sponges, even flatworms भी मॉइस्चर में रहना पसंद करता है। इनकी स्किन मॉइस्चर, ये पानी में है तो मॉइस्चर की तो कोई वही बात ही मत करो। फ्लैट फ्लैटवॉर्म्स भी मॉइस्चर में रहना पसंद करते हैं। इनके मॉइस्चर में डिजॉल्व ऑक्सीजन को ये लेते हैं और ले लेते हैं और फिर सेम मैकेनिज्म से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर कर देते हैं। The process is called as simple diffusion method. मेरी बात समझे आप कि इनकी बॉडी में कोई स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि स्किन इनका सारा काम कर देती है। तो ये किससे रेस्पायर करते हैं? बॉडी सरफेस से, ठीक है, because the body is very small and they don't need any type of respiratory organ because they are very much familiar with the water, they can easily extract the oxygen from the dissolve from the water, ठीक है। नाउ अर्थवॉर्म जो होता है इनके पास अभी आप कभी मैंने आपको वहां पे भी पढ़ाया था ना अर्थवॉर्म में भी कि, कि इनकी स्किन बहुत मॉइस्ट होती है, ठीक है। इनके पास मॉइस्ट क्यूटिकल होता है जिसमें ऑक्सीजन डिजॉल्व हो जाती है और डिफ्यूज होकर अंदर आ जाती है। यहीं अगर आप कॉकरोचेस की बात करें या किसी इंसेक्ट की बात करें तो इनके पास तो पूरा पूरा ट्यूब का सिस्टम होता है, ठीक है। पूरा ट्यूब का system is called as tracheal system. इनकी बॉडी में ट्रैकियल सिस्टम में जो पाइप्स होती हैं उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, छेद को आप स्पाइरिकल्स कहते हैं। स्पाइरिकल से हवा अंदर आती है। इसमें कॉकरोचेस में या इंसेक्ट में ब्लड वेस्कुलर सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम का कोई लिंक नहीं है, ठीक है। ये मैंने वहां पर भी आपको पढ़ाया था, कहां पर, कहां पर, ऑर्थ्रोपोडा में। ये चीज याद रखिएगा कि there is no link in between the respiratory system and the circulatory system in the arthropoda, but we but we have, हमारी लिंक है, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम दोनों जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ट्रैकियल सिस्टम सारे इंसेक्ट्स में पाया जाता है, okay. The branch of tubes present in all over the body which transport the oxygen to all over the body. कैसे अंदर आती है? इनके ट्रैकिया जो होते हैं स्किन के जस्ट नीचे होते हैं, स्किन से ऑक्सीजन डिफ्यूज होती है, छेद से ट्यूब में अंदर जाती है और ट्यूब पूरे बॉडी में पहुंचा देती है, ठीक है। नाउ उसके बाद मछलियों के पास स्पेशल वेस्कुलराइज तो कौन कौन से हो गए? अर्थवॉर्म के पास किससे होता है? मॉइस्ट क्यूटिकल से, ठीक है। उसके बाद फ्लैट वॉर्म से जो होता है ये बॉडी सरफेस से होता है। उसके बाद इंसेक्ट्स में क्या होता है? ट्रैकियल ट्यूब से होता है। उसके बाद फिशेस जो होती हैं उन पर किससे होता है? गिल से होता है। और गिल से जिनके पास रेस्पिरेशन होता है बच्चों उसको हम ब्रैंकियल रेस्पिरेशन कह सकते हैं, कम से कम पंद्रह बीस बार तो पढ़ा ही होगा, ठीक है। तो गिल्स का रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म आपको पता है, ठीक है। गिल्स क्या होता है? पानी, मुंह खोलती है मछली, पानी अंदर आता है, ओके। गिल्स के पास होती हैं बहुत सारी blood vessel, it is a highly vascularised structure. तो मछली जब पक से मुंह खोलती है तो पानी पक से अंदर आ जाता है। उसके बाद पानी से वो जो ब्लड वेसल जो गिल्स के पास प्रेजेंट है वो ऑक्सीजन दन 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 ले लेती हैं, बदले में पानी को क्या दे देती हैं? Carbon dioxide. मैकेनिज्म क्या है? सिंपल डिफ्यूजन, और पानी गिल से बाहर हो जाता है। तो जब मुंह खोलता है पक तो गिल्स होते हैं बंद, ठीक, और मुंह खोलते बंद होता है पच तो गिल्स होते हैं ओपन, ये याद रखिएगा। Okay, now aquatic arthropods mollusc have vascularized bag like structure called as lungs. और जो लोग भी लंग्स से रेस्पायर करते हैं वो सब पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहलाते हैं, ठीक है। Fishes uses gills whereas amphibians, reptiles, birds, mammal respires through lungs, ठीक है। तो फिशेस जो होती हैं वो गिल से रेस्पायर करती हैं, बाकी amphibians, reptilians, birds and mammals lungs के थ्रू रेस्पायर करते हैं।
उसके बाद फ्रॉग का, सिर्फ मैं इंडिविजुअली फ्रॉग की बात करूँ ना तो फ्रॉग का रेस्पिरेशन थोड़ा सा डाइवर्स है, ये मैंने आपको तब भी पढ़ाया था। फ्रॉग जो है वो अलग अलग तरीके से रेस्पायर करता है, वो स्किन से भी रेस्पायर कर सकता है। स्किन से कैसे रेस्पायर, क्यों रेस्पायर करता है? फ्रॉग बहुत ही चालाक प्राणी है, ठीक है, बहुत चालाक प्राणी है, ठीक है, रॉबर्ट है ये अपना। अब भैया ऐसा है कि जमीन के नीचे तुम रहोगे, हाइबरनेशन में चले जाओगे, ठंडी गर्मी में एस्टिवेशन, हाइबरनेशन, ठंडी में हाइबरनेशन, गर्मी में एस्टिवेशन, तुम चले जाओगे तो तुमको कैसे रेस्पायर कराओगे, कैसे होगा? तो स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन होता है जब वो जमीन के नीचे चले जाते हैं, लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन रहता है जब वो लैंड में रहते हैं, ठीक है। इवन एम्फीबियाज जो होते हैं वो लैंड और वाटर दोनों में रह सकते हैं। साथ ही साथ वो एक और चीज उनके पास होती है, मेंढक को आपने बहुत ज्यादा करते हुए देखा होगा, टर टर, ठीक है, जो इसे आप कहते हैं buccopharyngeal cavity. I am always use to write the single words, but again I am कूदो in the cursive writing. So it is called as buccopharyngeal cavity, okay. तो जो मेंढक होता है वो बकोफेरेंजियल कैविटी से भी रेस्पायर करता है। गले के नीचे कैविटी होती है, ठीक, जो फूलती है, इसे आप बकोफेरेंजियल कैविटी कहते हैं। इसके चारों तरफ खूब सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, तो जब भी वो करता है तो उसका मतलब ऑक्सीजन जो उस, जो ब्लड वेसल बकोफेरेंजियल कैविटी के चारों तरफ प्रेजेंट है ना, तो ऑक्सीजन उसको दे देता है वो, और <clears throat> जो ब्लड वेसल्स होती हैं यहाँ पे उन सबको ऑक्सीजन दे देता है। और ब्लड वेसल बकल कैविटी, ये वाली बक, इस कैविटी को क्या देती है, कार्बन डाइऑक्साइड, और फिर वो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर देता है। तो जो फ्रॉग है वो बहुत स्मार्ट जो है लड़का है अपना, इसमें बहुत सारे स्किन, लंग्स, बकोफेरेंजियल कैविटी से रेस्पिरेशन होता है। जो लोग भी स्किन से रेस्पायर करते हैं उसे कहते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। तो जो स्किन से रेस्पायर करे क्यूटेनियस, जो गिल से रेस्पायर करे वो है ब्रैंकियल, जो लंग से करे वो है पल्मोनरी, ठीक है, याद रखिएगा ये। चलो अगली स्लाइड बढ़े, देखिए ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये अगर आपको इसको डिटेल में पढ़ना है you can attend my lecture respiratory organs, I think वो मैंने पढ़ा रखा है, आप देख सकते हो। Human respiratory organ, human respiration system जो होता है वो स्टार्ट होता है एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से, ठीक, this is the external nostril, okay. ये ओपनिंग होती है above upper lip, upper lip के ऊपर होती है, ठीक है। और फिर ये खुलती है nasal chamber, this is the nasal chamber और नेजल पैसेज में, ठीक है। द नेजल चैम्बर देखिएगा ध्यान से, अगर मैं आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर शायद बना हो, आई डोंट नो, ठीक है, अगर आप लोग यहाँ पर, यहाँ पर शायद बनाया नहीं है पर मैं आपको दिखा सकती हूँ। नेजल चैम्बर का डायग्राम आपने देखा होगा शायद, मैंने आपको पढ़ाया भी है। You can attend the lecture of this. देखिए सीधी सीधी अपन, ये तो हो गया ना ये वाला लेक्चर, ये स्लाइड। सो ये है आपका नेजल पैसेज। नेजल पैसेज अंदर जिस चैम्बर में खुलता है उसे नेजल चैम्बर कहते हैं। नेजल चैम्बर अंदर ओपन होती है फेरिंग्स में। So this is the nostril, this is the nasal passage, अंदर nasal chamber, nasal chamber open into the pharynx. Done done done. Pharynx, pharynx is common passage for food and air, ठीक है। फेरिंग्स किस में ओपन होता है? लैरिंग्स में ओपन होता है, ठीक है। और लैरिंग्स जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट होती है? ट्रैकिया के जस्ट ऊपर होती है, ओके। लैरिंग्स क्या है? लैरिंग्स एक कार्टिलेजिनस बॉक्स है जो कि साउंड प्रोडक्शन में मदद करता है। आई बात समझ में? लैरिंग्स एक कार्टिलेजिनस बॉक्स होता है जो कि साउंड प्रोडक्शन में मदद करता है, इसीलिए हम लोग इसे साउंड बॉक्स कहते हैं। मैं फिर से आपको समझाती हूँ, ध्यान से समझना। ये है नॉस्ट्रिल, ये क्या है अपना नेजल पैसेज, अंदर खुलोगे nasal chamber, nasal chamber open into the pharynx, pharynx के ऊपर है लैरिंग्स। लैरिंग्स जो होता है, pharynx is a common passage for food and air. इससे दो पाइप्स निकलती है, जो आगे आती है वो है ट्रैकिया, जो पीछे आती है वो है एसोफेगस। ये हमने कितने बार पढ़ा? कम से कम डेढ़ दो हजार बार, ठीक है। अगली बात मेरी ध्यान से समझना, लैरिंग्स क्या है? What do you mean by larynx? Larynx मतलब गाता रहे मेरा दिल तू ही मेरी मंजिल। आप जो इतना प्यारा गाना गाते हैं, क्यों गा पाते हैं? क्योंकि आप लैरिंग्स है आपके पास। बहुत सारे लोग मुझे बोलते थे पहले, मैडम आप बहुत चिल्लाती हैं, धीरे धीरे करके इतना पढ़ा पढ़ा के लैरिंग्स जो है वो भी मेरा पेन होने लगता है। Larynx is made up of cartilage. There are very much, there are 7 to 9 types of cartilages present into the larynx, ठीक है। लैरिंग्स जो होता है ये कार्टिलेजेस का बॉक्स है, मतलब there are different types of, there is no bone, ठीक है। कार्टिलेज का बॉक्स है। इसमें होते हैं ना बेटा वोकल कॉर्ड्स। वोकल कॉर्ड्स मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ। लैरिंग्स फेरिंग्स के ऊपर है, कार्टिलेज से बना हुआ बॉक्स है। लैरिंग्स जो होता है इसमें साउंड प्रोडक्शन होता है क्योंकि इसके पास वोकल कॉर्ड्स होते हैं। दो प्रकार के वोकल कॉर्ड्स होते हैं, ट्रू और फॉल्स। ये भी पढ़ाया मैंने आपको कितने प्रकार के वोकल कॉर्ड्स होते हैं। There are two types of vocal cords, एक होता है ट्रू वोकल कॉर्ड और एक होता है फॉल्स वोकल कॉर्ड, ठीक है। ट्रू वोकल कॉर्ड जो होता है ये क्या करता है, ये आपको वॉइस प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो गाता रहे मेरा दिल, ये आपको वॉइस देता है, ठीक है। हालांकि मेरी बुरी है पर लेट it be. और फॉल्स क्या करता है, आपको सपोर्ट करता है, ठीक है। तो आपके पास ट्रू और फॉल्स दोनों वोकल कॉर्ड होते हैं, जिसमें ट्रू वोकल कॉर्ड आपको गान, गाना बुलवाता है, ठीक है, और फॉल्स वोकल कॉर्ड उसे सपोर्ट करता है। एक्चुअली ये क्या है, कार्टिलेज तो है। तो जैसे आप गिटार की तारें, गिटार की तारें, गिटार की तारें अगर आप देखेंगे तो <clears throat> अगर जितना उसको खींचेंगे उतनी तीखी आवाज़ आएगी, इसीलिए लड़कियों की आवाज़ ना उनके वोकल कॉर्ड हमेशा खिंचे रहते हैं। इसलिए जब उस पर एक्चुअली मैकेनिज्म ये है कि जब आप सांस लेते हैं तो सांस वोकल कॉर्ड से टकराती है, वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है, उन वाइब्रेशन को हम बकल कैविटी से साउंड या स्पीच में कन्वर्ट करते हैं। तो लड़कियां जो होती हैं उनका वोकल कॉर्ड बहुत स्ट्रेच्ड रहता है, तो जब उससे हवा टकराती है तो एक तीखा वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है जिसकी वजह से उनकी आवाज़ कुछ ऐसी होती है, ठीक है। मेरी नहीं होती है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोल चुकी हूँ। उसके बाद अगर आप बात करेंगे लड़कों के आवाज़ तो उनका वोकल कॉर्ड का जो तार होता है वो थोड़ा मोटा होता है, तो उसमें जब हवा टकराती है तो उनकी आवाज़ ओवे क्या हाल चाल है कुछ ऐसी होती है, क्योंकि जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है वो मोटा है, ठीक है, इस तरीके का, ठीक, done. False vocal cord support करते हैं, जो बहुत सारे बच्चे बचपन से बोल नहीं पाते क्योंकि उनके पास ट्रू वोकल कॉर्ड होता ही नहीं, फॉल्स होता है। जैसे राइनोसेरोस, इसके पास ट्रू वोकल कॉर्ड होता ही नहीं, तो वो सिर्फ चिंगाड़ता ऐसे चिंगाड़ेगा, जबकि एलिफेंट के पास फॉल्स नहीं होता, तो एलिफेंट आपने आवाज एलिफेंट की सुनी हुई है, ठीक है, डन, ओके। सो आप समझना मेरी बात को, मैंने आपको बताया कि फेरिंग्स जो होता है, फेरिंग्स से दो पाइप्स निकलती है, एक जाती है पीछे की ओर और एक जाती आगे की ओर। आगे की ओर जो पाइप होता है उसे कहते हैं ट्रैकिया। ट्रैकियल ओपनिंग को हम कहते हैं ग्लॉटिस, ये भी पढ़ाया मैंने आपको, और इसोफेगस की ओपनिंग को गलेट, अभी लेटेस्ट में ही पढ़ाया था, ठीक है। तो जब आप खाने को सॉलो करते हैं, ठीक है, तो आपको जब भी खाने को सॉलो करते हैं इसोफेगस से, तो जो ग्लॉटिस होता है which is the opening of trachea, it is closes by a ढक्कन which is called as epiglottis, ठीक है। ये हमेशा याद रखिए कि जब भी आप खाने को सॉलो करते हैं तो जो ट्रैकियल ओपनिंग है जिसे आप ग्लॉटिस कहते हैं वो एक ढक्कन से बंद हो जाती है जिसे आप कहते हैं एपिग्लॉटिस। इसकी वजह से जब भी आप खाना निगलते हैं तो आपका खाना कभी भी विंड पाइप में या ट्रैकिया में नहीं आ पाता, क्योंकि ढक्कन ने तो ट्रैकिया को बंद ही कर दिया है। इसलिए जब आप निगलते हैं तो आप सांस नहीं ले सकते हैं, ठीक है। So during the swallowing glottis can be covered by the thin elastic cartilaginous flap which is called as epiglottis, ये मैंने अभी आपको बताया, to prevent the entry of food into the larynx, ठीक है, okay. Trachea is a straight tube. Trachea क्या है? ये एक स्ट्रेट ट्यूब होती है जो कि आपकी छाती के बीचों बीच से जा रही है और उसके अनेक टाइप के डिवीजन होते हैं, बहुत सारे लेवल्स ऑफ डिवीजन हैं, ठीक है। It divides at the level of fifth thoracic vertebrae into the right and left pulmonary bronch primary bronchi, ठीक है। तो ये ये बोल रहा है कि जो आपकी ट्रैकिया होती है ये ऐसे जा रही है और जहां पर आपके बॉडी में पीछे की ओर आपकी चौथी या पांचवी थोरेसिक वर्टिब्री होती है वहां से ये डिवाइड हो जाती है, जिसे आप कहते हैं ब्रोंकाई। क्या कहते हैं बच्चों? ब्रोंकाई। मेरी बात समझे आप? ये है आपका ट्रैकिया, ठीक है, दिस इज योर ट्रैकिया, ठीक। So trachea will divided into the bronchi at the level of thoracic vertebrae fifth. तो पीछे में जहां आपकी छाती की पांचवी वर्टिब्री होती है उसी के सामने से ट्रैकिया, उसी के सामने मतलब सामने की ओर उसी लेवल पे आपका ट्रैकिया दो भागों में डिवाइड होता है, जिसे हम प्राइमरी ब्रोंकाई कहते हैं। Now each bronchi prevent the entry of food into the larynx. इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कुछ प्रिवेंटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं जैसे कि एपिग्लॉटिस, जो खाने को कभी भी लैरिंग्स में जाने नहीं देते, ठीक है। नाउ यहाँ पर बात कर रहे हैं हम लोग किसकी, यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं ट्रैकिया की अब, ठीक है। Now let's start with the trachea. देखिए ट्रैकिया जो होती है ये प्रेजेंट होती है आपकी मिड थोरेसिक कैविटी में। What do you mean by mid thoracic cavity? Mid thoracic cavity मतलब छाती के बीचों बीच। तो आपकी जो ट्रैकिया है वो आपके छाती के बीचों बीच उपस्थित होती है। ये आपके पांचवी थोरेसिक वर्टिब्री के जस्ट सामने होती है, मतलब आपके छाती की, जैसे आपके गर्दन में सात वर्टिब्री होती हैं, छाती की जो वर्टिब्री है उसमें जो पहली पांच वर्टिब्री होती है उसके जस्ट सामने प्रेजेंट होती है। तो आपकी वर्टिब्रल कॉलम में जहां पांच थोरेसिक वर्टिब्री हैं उसी के जस्ट सामने प्रेजेंट होती है आपकी ट्रैकिया, ठीक है। उसके बाद ये डिवाइड होती है लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई में। प्राइमरी ब्रोंकाई जो है वो और डिवाइड होती है सेकेंडरी और टर्शरी ब्रोंकाई में। टर्शरी ब्रोंकाई जो होते हैं वो ओपन होते हैं या वो डिवाइड होते हैं ब्रोंकियोल्स में, और ब्रोंकियोल्स जो होते हैं बच्चों वो ओपन होते हैं टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में। नाउ अब मेरी बात को ध्यान से समझना, जैसे कि मैं तुम्हें एक छोटा सा ना एक स्ट्रक्चर बना के दिखाती हूँ, यहाँ पर दिखा दूंगी तो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो बस ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। This is the right and left bronchi, now this is the primary bronchis, ठीक है, secondary bronchi, tertiary bronchi, primary bronchiole, secondary bronchiole, tertiary bronchiole and terminal bronchiole, जिससे जुड़ी होती है एल्वियोलाई। मेरी बात समझे आप? आपको ये वाली स्लाइड में यही बताया जा रहा है कि भैया ऐसा है कि जो ट्रैकिया होती है वो डिवाइड होती है पहले ब्रोंकाइज में, फिर primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और उसके बाद ब्रोंकियोल्स में, ठीक है। सो ये क्या हो गए आपके ब्रोंकस, ठीक है, जहां से आपका क्या डिवाइड हो रहा है, trachea. This is the primary bronchi, ठीक है, this is the secondary bronchi, this is the tertiary bronchi, this is the primary bronchiole, B N लिख दे रही हूं मैं, this is the secondary bronchiole, this is the tertiary bronchiole and this is, this one is what, this is the terminal bronchiole. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, ये सब चीजें मैंने पढ़ा चुकी हूं पहले से ही। Bronchiole, terminal bronchiole will open into the सैक लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, which is called as alveoli. ये पढ़ लिया था ना हम लोगों ने पहले भी, this is called as alveoli, ठीक है, व्हाट इट कॉल्ड एज, इसे हम एल्वियोलाइज कहते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, primary bronchus, secondary bronchus, tertiary bronchus, primary bronchiole, secondary bronchiole, इन सब में रिंग्स होती हैं जैसे ट्रैकिया में होती हैं, जिन्हें हम कार्टिलेजिनस रिंग कहते हैं। क्या कहते हैं इनको बच्चों हम लोग? इन्हें हम कहते हैं कार्टिलेजिनस रिंग। क्या कहते हैं हम इन्हें? कार्टिलेजिनस रिंग। ये कार्टिलेजिनस रिंग आपके ट्रैकिया में प्रेजेंट होते हैं और ऐसे ही कार्टिलेजिनस रिंग आपके टर्शरी ब्रोंकियोल तक प्रेजेंट होते हैं। जब तक टर्मिनल ब्रोंकियोल नहीं आ जाता, ऐसे रिंग्स आपको पूरे रेस्पिरेटरी ट्री में दिखाई देंगे। ये रिंग्स जो होते हैं ये कार्टिलेज के बने होते हैं और ये सपोर्ट करते हैं ट्रैकिया को, ताकि हवा हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका ट्रैकिया पिचक ना जाए। मेरी बात समझे आप कि आपका ट्रैकिया पिचक ना जाए, इस बात का हमें विशेष तौर से ध्यान रखना है। इसलिए from the trachea till the terminal bronchiole, terminal bronchioles में ये रिंग्स नहीं होते, वो डायरेक्ट एल्वियोलाइज ओपन होते हैं, ये रिंग सपोर्ट करने का काम करते हैं। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आई? ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आ जाओ देखेंगे। हाँ, नाउ यहां पर बोल रहा है, देखिए वही चीज बोल रहा है, मैं हाईलाइटर एक सिलेक्ट कर लेती हूँ। देखिए, हाँ, द ट्रैकिया, द ट्रैकिया थोड़ा सा और येलो ले लेती हूँ, I love yellow colour and you people do also. Now देखेंगे the trachea, primary, secondary and tertiary bronchi and initial bronchioles are supported by the incomplete cartilaginous ring. यही मैंने आपको बताया कि जो ब्रोंकाइज रहते हैं, सारे ब्रोंकाइज, ठीक है, what is a bronchi? Bronchi, bronchi and bronchioles are the division of the trachea which enters into the lungs, ठीक है, ओके। तो ब्रोंकाइज और ब्रोंकियोल्स दोनों में ट्रैकियल रिंग प्रेजेंट होती है बिल्कुल अंत तक, पर टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में और एल्वियोलाइज में प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। उसके बाद हर जो ब्रोंकियोल रहता है मेरे प्यारे बच्चों, ये एक इरेगुलर बैग लाइक स्ट्रक्चर में, वैस्कुलराइज्ड बैग लाइक स्ट्रक्चर में खुलता है, जिसे हम एल्वियोलाइज कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ मेरे लल्ला? इसका मतलब ये हुआ बेटा कि आपकी जो एल्वियोलाइज होती है ये एक राउंड स्ट्रक्चर होता है, ये वैस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर है। इसका मतलब ये है कि इसके चारों तरफ ब्लड वेसल्स की सर्कुलेशन होती है। और किसी भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन का ये नेचर भी होना चाहिए कि हम जिस पार्ट से भी गैसेस एक्सचेंज कर रहे हैं उसके चारों तरफ ब्लड की सप्लाई होना जरूरी है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो वो रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है। आई बात समझ में? सो अगर कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन है तो उसके चारों तरफ से ब्लड की सप्लाई होना भयंकर जरूरी है, अगर ऐसा नहीं है तो वो रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, ठीक है। तो एल्वियोलाइज जो है वो गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करती है, गैसेस एक्सचेंज में पार्ट लेती है। उसके चारों तरफ ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, ब्लड वेसल्स बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर आती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हम एल्वियोलाई को दे देते हैं और एल्वियोलाई से बदले में डिफ्यूजन मेथड से एक्सचेंज करके, अ, एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ब्लड को दे दिया जाता है, ठीक है। The branching network of bronchi, bronchioles and alveoli comprises the lung. ये जो ब्रांचिंग नेटवर्क अभी आपने देखा, जो मैंने आपको समराइज करके छोटा सा बनाया भी था, ये सब जो है ये सब मिलकर एक लंग्स का निर्माण करते हैं। These are the internal structure जो कि फेफड़ों के अंदर पाए जाते हैं। नाउ यहाँ से अब मैं आपको थोड़ा सा लेबल कर देती हूँ कि हमने पढ़ा क्या क्या यहाँ पर बच्चों। देखो यहाँ से हम लोगों ने पढ़ा ब्रोंकियल ट्री, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा ब्रोंकियल ट्री, ठीक है, फिर हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा ट्रैकिया, ठीक है, उसके बाद अब हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं लंग्स, ठीक है, ये देखिए। Now what do you mean by lungs, ठीक है, हमारे पास कितना फेफड़ा होता है? हमारे पास दो फेफड़े होते हैं भैया, समझ में आई बात? तो आपका जो दायां फेफड़ा होता है वो बाएं फेफड़े से बड़ा होता है। आपका दायां फेफड़ा जो है वो करीब 635 ग्राम का है, जबकि बायां फेफड़ा 575 ग्राम का होता है। क्योंकि बायां फेफड़ा छोटा होने के कारण, क्या कारण है कि हार्ट जो है वो बाईं ओर घुस जाता है, जिसकी वजह से वो फेफड़ा छोटा हो जाता है, बस कारण ये है। हार्ट, सॉरी, जो लंग्स होता है ये एक विसरल ऑर्गन है, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए लंग्स के ऊपर, फेफड़ों के ऊपर एक डबल मेम्ब्रेन पाई जाती है। लंग्स को दूसरा नाम से हम प्लूरा बुला सकते हैं। तो लंग्स के ऊपर जो मेम्ब्रेन पाई जाती है प्यारे बच्चों, वो कौन सी होती है? प्लूरल मेम्ब्रेन, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सो लंग्स के ऊपर जो मेम्ब्रेन पाई जाती है वो कौन सी मेम्ब्रेन है? Pleural membrane. हर लंग के ऊपर दो प्लूरल मेम्ब्रेन्स होती हैं, बाहर वाली पेराइटल प्लूरा, अंदर वाली विसरल प्लूरा। इन दोनों के बीच में एक तरल पदार्थ, एक लिक्विड पदार्थ बड़ा भरा होता है जिसे हम प्लूरल फ्लूइड कहते हैं। ये प्लूरल फ्लूइड जो होता है ये लंग्स का प्रोटेक्शन करता है, कोई भी इंफेक्शन बाहर से अंदर ना घुसता चला आए, ये क्या करता है, उसको प्रोटेक्ट करता है, भैया ऐसा ही इधर अंदर मत जाओ, इन्फेक्शन हो रहा है, तो वो अंदर नहीं जाने देता, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, अब ये जो इन्फेक्शन है वो अंदर नहीं जा सकता, पर जब कभी प्लूरल फ्लूइड की मात्रा बढ़ जाए, किसी भी बीमारी में प्लूरल फ्लूइड की मात्रा बढ़ सकती है, इसे हम प्लूरल इफ्यूजन कहते हैं। ये सारी चीजें मेरे बच्चों मैंने तुम्हें पढ़ा रखी है, ओके। नाउ ये जो दोनों मेम्ब्रेन लंग्स के ऊपर प्रेजेंट होती हैं, ये इनके बीच में जो फ्लूइड होता है वो फ्रिक्शन से भी बचाता है। So fluid which is present in between the lungs surface, the outer pleural membrane is in close contact with the thoracic, ध्यान से समझे, thoracic lining where inner pleural membrane is contact with the lung surface. तो आउटर जो मेम्ब्रेन होती है वो किसके कांटेक्ट में होती है? वो होती है थोरेसिक चैम्बर के कांटेक्ट में या छाती की लाइनिंग के कांटेक्ट में। तो ये वाली जो है ये किसके कांटेक्ट में होती है? थोरेसिक चैम्बर के कांटेक्ट में होती है। What do you mean by thoracic chamber? छाती के कांटेक्ट में होती है। सो ये किसके कांटेक्ट में होती है? थोरेसिक लाइनिंग, ठीक है। थोरेसिक लाइनिंग मतलब छाती से कनेक्टेड होती है, हम्म, ठीक। और ये वाली अंदर वाली किससे कनेक्टेड होती है? डायरेक्ट लंग्स से कनेक्टेड होती है, लंग्स लाइनिंग से कनेक्टेड होती है, ठीक है। आउटर वाली का नाम क्या होता है? पढ़ाया है मैंने, याद करो। दिमाग पे जोर डाला करो यार, बिना दिमाग पे जोर डाले काम नहीं हो सकता। तो बाहर वाली क्या होती है? पराइटल प्लूरा। और अंदर वाली क्या होती है? विसरल प्लूरा, ठीक है। इन दोनों के बीच में कौन सा फ्लूइड होता है? बोलेंगे, बताएंगे मुझे। इन दोनों के बीच में जो फ्लूइड होता है उसका नाम होता है प्लूरल फ्लूइड, ठीक है। ये दोनों मेम्ब्रेन्स को चिपकने से बचाता है, इन्फेक्शन से बचाता है लंग्स को, ठीक है। नाउ अब ध्यान से देखेंगे। Okay, now the part starting, the part starting with the external nostril up to the terminal bronchiole constitute, constitute the con, uh, conducting part, whereas the alveoli and their ducts from the respiratory or, uh, they make the respiratory or exchange part. Now let me explain this properly. Where is the diagram? Diagram. Here is the diagram. Listen to me very carefully. NCERT का ये डायग्राम है। देखो भैया क्या होता है, ये जो येलो येलो डर्टी फेलो दिख रही हैं ये है बाहर वाली, ये है, ओहो हाईलाइटर सेलेक्ट है, आई एम रियली सॉरी। चलिए देखिए बाहर वाली कौन सी लेयर है, this is the outer one. Magical board में कभी कभी कुछ ज्यादा चीजें मैजिकल हो जाती हैं। तो ये है आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है, और ये है भैया इनर मेम्ब्रेन, अंदर वाली, ठीक है। इनको कलेक्टिवली हम क्या कहते हैं? Pleural membrane. इनके बीच में क्या भरा होता है? Pleural fluid. तो जो येलो येलो दिख रहा है ये प्लूरल फ्लूइड है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, नहीं तो काम गड़बड़ है। एक्चुअली इसमें इस लंग्स के अंदर बहुत सारी ब्रांचेस बनाई नहीं गई हैं। तो आप देखो ट्रैकिया, ठीक है, और ये हो गए अपने ब्रोंकस, दोनों डिवाइड हो रहे हैं। ये है अपना राइट ब्रोंकस और ये है अपना लेफ्ट ब्रोंकस। अब ब्रोंकस, ठीक, और बहुत सारे ब्रोंकाइज में क्या प्रेजेंट होते हैं? ट्रैकी ट्रैकियल रिंग प्रेजेंट होते हैं सपोर्ट करने के लिए। पर टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में लुक एट दिस एरिया, अगर आपको ये दिखाई दे रहा है तो उसमें किसी भी प्रकार की, की कोई रिंग उपस्थित नहीं है। आप क्या समझे कि यहां से लेकर यहां तक, यहां तक these are the terminal bronchioles. उसके बाद उन ब्रोंकियोल्स में जिसमें एल्वियोलाई जुड़ी होती है उसमें किसी भी प्रकार की कोई रिंग नहीं होती है, ये पहले भी बताया मैंने। अब इससे क्या जुड़ा होता है? इससे जुड़े होते हैं एल्वियोलाइज। क्या जुड़े होते हैं प्यारे बच्चों? एल्वियोलाइज जुड़े होते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नाउ। अब जो मैं तुम्हें समझाना चाह रही हूं वो ध्यान से देखना। ये जो पार्ट है, जैसे कि मैं यहाँ पे ड्रॉ करूं अगर एक छोटा सा part, suppose that this is the lungs, ठीक है, सपोज दैट कि ये आपके प्यारे फेफड़े हैं। अब प्यारे फेफड़े, ठीक है, मैं ये वाला फेफड़ा थोड़ा सा बड़ा बनाना चाहती हूँ, I hope you don't mind. ये फेफड़ा मैं थोड़ा सा बड़ा बना देती हूँ, देखिए। अब लुक एट दिस फेफड़ा, ठीक है, लुक एट दिस फेफड़ा, ओके। हालांकि इतना बड़ा होता नहीं है ये, पर मैंने बना दिया है। तो ये हो गया ब्रोंकस। ब्रोंकस जो है वो डिवाइड हुआ, यहाँ से ये डिवाइड हुआ, ठीक है, यहाँ से ये डिवाइड हुआ, ठीक है। मैं ये बस यहाँ ये वाला पार्ट बना दे रही हूँ, देखिएगा। अब मेरी बात को सब लोग ध्यान से समझेंगे, देखेंगे। ये यहाँ पर अपन लोगों ने बना लेते हैं एल्वियोलाइज, थोड़ा सा लेबलिंग भी कर लेते हैं जिससे चीजें और क्लियर हो जाएं। सो ये क्या हो गया अपना, यहाँ पर रिंग प्रेजेंट है, यहाँ पर रिंग प्रेजेंट है, यहाँ पर भी रिंग प्रेजेंट है, यहाँ पर भी रिंग प्रेजेंट है, यहाँ पर भी रिंग प्रेजेंट है। आप ध्यान से समझेंगे, देखो तो ये क्या हो गया अपना ब्रोंकस, ये क्या हो गया अपना ब्रोंकस, ठीक है। ये क्या हो गए अपने प्राइमरी ब्रोंकाई, ये क्या हो गए अपने बच्चों प्राइमरी ब्रोंकाई, ठीक है। अब प्राइमरी ब्रोंकाई, ये भी प्राइमरी ब्रोंकाई है, ये हो गया सेकेंडरी ब्रोंकाई, ठीक है, okay. This is the tertiary bronchi, ठीक है, ओके ओके। अब मैं इसको कंसिडर कर रही हूं कि ये टर्मिनल ब्रोंकियोल है, मैं थोड़ा सा डैश डैश कर दे रही हूं। देखिए यहां पर मैं एक और ब्रांच बना दे रही हूं, यहां पर मैं एक और ब्रांच बना दे रही हूं और डैश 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 करके यहां पर मैं एक एल्वियोलाई लगा दे रही हूं, ठीक। अब देखो ध्यान से, रिंग्स देखो कहाँ कहाँ है, यहां पर भी रिंग्स हैं, यहां पर भी रिंग्स हैं, यहां पर भी रिंग्स हैं। आप समझो ये या ये क्या है, ब्रोंकियोल, ठीक है, ध्यान से समझो, ये क्या है आपका प्राइमरी ब्रोंकियोल, ये क्या है बच्चों आपका primary bronchiole. Now suppose that this is your terminal bronchiole, terminal bronchiole, Now this is alveoli, this is alveoli. What you have seen in this diagram, क्या देखा तुमने बच्चों? तुमने ये देखा कि ब्रोंक, पूरे ब्रोंकाइज में, ब्रोंकस में, प्राइमरी ब्रोंकियोल में, सेकेंडरी ब्रोंकियोल में, टर्शरी ब्रोंकियोल में, जो कि मैं, मैंने बनाया डैश डैश कर दिया है, इतना जगह नहीं वहां पे, इन सब में रिंग होती है। पर जब आप टर्मिनल ब्रोंकियोल में आते हैं तो उसमें रिंग नहीं होती, टर्मिनल ब्रोंकियोल से जुड़े होते हैं एल्वियोलाइज, ठीक है। So this is the terminal bronchiole, this is the terminal bronchiole. इन सब से क्या जुड़ा होता है? इन सब से एल्वियोलाइज जुड़े होते हैं, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, ये जो दैट ब्रोंकस, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, ये सब जो पार्ट होते हैं, इन सबको हम लोग, जैसे मैं यहाँ पे लिख दे रही हूं ब्रोंकस, ठीक है, ओहो, जैसे आपके ब्रोंकस, ठीक, ब्रोंकाई, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल, ब्रोंकियोल, इन तीनों में कोई गैसियस एक्सचेंज नहीं होता, नो एक्सचेंज, ठीक है। एक्सचेंज सिर्फ किस में होता है? एल्वियोलस में, एल्वियोलाइज में, ठीक है। सिर्फ एक्सचेंज किस में होता है? एल्वियोलाइज में। इसलिए ब्रोंकस, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल को हम कंडक्टिंग जोन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इन्हें हम? Conducting zone. Bronchus, bronchi, bronchiole को हम कंडक्टिंग जोन कहते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप यहां से सिर्फ हवा को ट्रांसफर कर सकते हैं, मतलब तुम वहां जाओ, यहां जाओ, यहां जाओ, यहां जाओ। आप एक्सचेंज कहां पे कर सकते हो? आप सिर्फ और सिर्फ एल्वियोलाइज में एक्सचेंज कर सकते हो और कहीं भी नहीं, ये चीज याद रखना। तो जितना भी रेस्पिरेटरी ट्री है उसमें एल्वियोलाइज को छोड़कर बाकी सब में सिर्फ और सिर्फ एक्सचेंज होता है, सिर्फ और सिर्फ कंडक्शन होता है हवा का। एल्वियोलाइज जो राउंड राउंड जो दिख रहे हैं ना आपको, राउंड राउंड गोल मटोल, ये एल्वियोलाइज में गैसेज एक्सचेंज होता है, बाकी सब कंडक्टिंग पार्ट है। यही इस स्लाइड में लिखा भी हुआ था। चलो देखेंगे। सो, देखिए, हाँ कहाँ थे अपन, ओहो ये ऐसा ये, ये। नाउ अब आपने ये देखा ब्रोंकियल ट्री देख लिया। अब हमने ये देखा कि जो बाहर वाली प्लूरल मेम्ब्रेन है वो छाती से कनेक्टेड है, अंदर वाली प्लूरल मेम्ब्रेन फेफड़ों से कनेक्टेड है। Now so the part start with the external nostril up to the terminal bronchiole, ठीक है। टर्मिनल ब्रोंकियोल तक किसी भी प्रकार की हवा का एक्सचेंज नहीं होता, इसीलिए हम उसे कंडक्टिंग पार्ट कहते हैं। सिर्फ और सिर्फ मेरे लल्ला एक्सचेंज कहां पर होता है? एल्वियोलस में होता है, इसीलिए हम उसे रेस्पिरेटरी एक्सचेंज पार्ट कहते हैं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, NEET में आ सकता है, इसे आप बहुत अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है।
The conducting part, conducting part क्या करता है? अभी तुम्हें मैंने सिखाया, बताया, पढ़ाया कि कंडक्टिंग पार्ट, जैसे कि मान लो कि वो रास्ता है, ठीक है, दरवाजा is the exchange part but the रास्ता इज द कंडक्टिंग पार्ट। एक रास्ता तुम्हें मंजिल तक पहुंचाता है, मंजिल इज योर दरवाजा, जब तक दरवाजा खुलेगा नहीं तुम एक्सचेंज नहीं कर सकते। सो दरवाजा इज द एल्वियोलाई, उससे तुम्हें एक्सचेंज करना है, बट रास्ता इज द कंडक्टिंग पार्ट, ठीक है। सो कंडक्टिंग पार्ट क्या करता है? कंडक्टिंग पार्ट ट्रांसपोर्ट करता है एयर को टू द एल्वियोलाइज। इसमें अगर एयर में अगर कोई गंदे फंदे पार्टिकल हैं तो वो उसे भी ट्रैप कर लेता है, क्योंकि नेजल कैविटी ये भी एक कंडक्टिंग पार्ट होता है। नेजल कैविटी में बहुत सारे म्यूकस ग्लैंड्स होते हैं जो कि हवा को ठंडा करने का काम करते हैं। नाउ आप ये जो नेजल पैसेज होता है ना, इसमें म्यूकस होते हैं और नेजल पैसेज कभी भी स्ट्रेट नहीं होता। नेजल पैसेज जो होता है वो थोड़ा उबड़ खाबड़ होता है, तो वो हवा का ट्रैवलिंग टाइम बढ़ा देता है, जिससे हवा हमेशा ठंडी हो जाती है। तो लंग्स तक ठंडी हवा जाए, ये आपके पूरे रिस्पिरेटरी कंडक्टिंग पार्ट का काम है, एक्सचेंज पार्ट का काम नहीं है। समझ में आई बात? उसके बाद ये प्रॉपर टेम्परेचर में लाने का काम करता है, ह्यूमिडिफाई करता है एयर को, एयर को क्लीन करता है, ताकि हम जब एल्वियोलाई से हवा को एक्सचेंज करें तो कोई भी गंदगी, ज़्यादा टेम्परेचर, ये सब जो है ब्लड में ना जाए। जबकि एक्सचेंज पार्ट का काम क्या होता है कि हम जब सांस लेते हैं बच्चों तो हम जो है एल्वियोलाई से को में ऑक्सीजन भर देते हैं। एल्वियोलाई की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जितना भी भरा हुआ ऑक्सीजन है वो सब किसको दे दे मेरे बच्चों, ये दे दे ब्लड को, और ब्लड में बदले में क्या ले ले, बदले में ले ले कार्बन डाइऑक्साइड। ये चीज याद रखना है। सो एक्सचेंज पार्ट और कंडक्टिंग पार्ट का रोल समझ में आया, इमेज समझ में आई। नाउ देखिएगा, लंग्स जो होता है ये सिचुएटेड होता है थोरेसिक चैम्बर में, छाती में प्रेजेंट होता है। ये एक एयर टाइट चैम्बर में प्रेजेंट होता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि जो है तो मान लीजिए कि कोई लीक हो रहा है तो हवा अंदर बाहर लंग थोरेसिक छाती में घुसे जा रही, नहीं, हवा का एक्सचेंज सिर्फ एल्वियोलाई से ही होगा, ठीक है। नाउ हवा में सामने की ओर आपका पूरा थोरेसिक चैम्बर होता है जिसमें स्टर्नम होता है, रिबकेज होता है, और पीछे से ये जो रिबकेज होती है वो किससे जुड़ी हुई होती है, वो जुड़ी हुई होती है अपने वर्टिब्रल कॉलम से। मतलब वो एक पूरा लंग्स के ऊपर एक पूरा चैम्बर बन जाता है। तो बीच में कैसा बनता है, ध्यान से देखिएगा, ये हो गया आपका स्टर्नम, ठीक है, स्टर्नम से होती है रिब्स। अब इन्हीं रिब्स के नीचे तो आपका लंग्स प्रेजेंट होता है, तो और ये जो रिब्स होती हैं पीछे से जाके वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ जाती हैं, तो एक एयर टाइट चैम्बर बन जाता है, तो किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं, पूरा पावर पैक्ड रहता है लंग्स आपका, ठीक है। नाउ उसके बाद आपका जो <clears throat> ये मैंने पूरा बता दिया, इसके ऊपर यही सब लिखा हुआ है। नाउ अगर आप देखें इस डायग्राम में तो आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है उसके नीचे एक ऐसा डोम शेप का आपको स्ट्रक्चर दिखाई देता है, वो कहलाता है डायफ्राम, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि क्लासिफिकेशन में मैंने आपको पढ़ाया है। डायफ्राम एक मैमेलियन कैरेक्टर है, समझ में आई बात। अगर आपको मैमल से सबको अलग करना है तो आप उसमें ध्यान से देखो डायफ्राम को, क्योंकि अगर आपके पास डायफ्राम है तो बिना कुछ सोचे समझे उस ऑर्गेनिज्म को सीधे सीधे मैमल में रख दो, क्योंकि मैमेलियन कैरेक्टर है डायफ्राम। अगर तुम्हारे पास डायफ्राम है ना तो मैमल हो, बस खत्म बात, ठीक है। और हालचाल पानी सब ठीक है, बढ़िया है, चलो आगे बढ़ जाते हैं इसी में। सो डोम शेप का diaphragm, diaphragm, rib cage, sternum, ये सब जो है ना, जब आप सांस लेते हैं और जब आप सांस छोड़ते हैं तो ये अपना पोस्चर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। जब आपको इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन पढ़ाऊंगी तब आपको और समझ में आएगा। तो ये जो रिब्स होती हैं ये ऐसी हो जाती हैं ताकि हवा अंदर भरे, स्टर्नम आगे की ओर हो जाता है जिससे हवा अंदर भरे, डायफ्राम फ्लैट हो जाता है ताकि हवा अंदर की ओर भरे। तो एनाटॉमिकली ये सब स्ट्रक्चर अपना जो है पोजीशन चेंज, शेप तो नहीं चेंज करेंगे, पोजीशन चेंज कर सकते हैं ताकि हम अपने छाती में हवा को भर सकें, ठीक है। नाउ दैट्स इट। ये पूरा, अच्छा ये करना क्यों जरूरी है, ताकि हम सांस ले सकें, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारी थोरेसिक वॉल्यूम, छाती की कैविटी, छा, छाती मतलब पूरा रिब केज और लंग्स के बीच की जगह नहीं बढ़ेगी, तो हवा कहाँ भरोगे, अपने मुंह में, ये बात तो सही है। तो आपको थोड़ा सा आपको पूरा जो रिब केज वगैरह है इस सबको आगे लाना पड़ेगा ताकि लंग्स और रिब केज के बीच में जगह बढ़ जाए, ताकि आप हवा आसानी से भर सको, ठीक है। चलो, तो इस पूरे पैराग्राफ का मतलब यही है। चलो नाउ रेस्पिरेशन में कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, चलो आ जाओ देख लेते हैं। रेस्पिरेशन में क्या क्या इन्वॉल्व होता है, इसको मैं रीड आउट करके भी बताऊं क्या, ठीक है। अब तुम इतने मेरे नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट बच्चे हो, अब तुम लोग क्या पता पढ़ो कि नहीं पढ़ो, छोड़ देते हो, पढ़ देती हूँ। The thoracic chamber is formed dorsally by the vertebral column, पीछे से जुड़ा होता है, सामने उसमें स्टर्नम होता है, किनारे किनारे रिब्स होती हैं। The lower side they have dome-shaped diaphragm. Anatomically setup of lungs in thoracic is such that any change in the volume of thoracic cavity will reflect the pulmonary or lung cavity. किसी भी प्रकार का आपको चेंज करोगे तो ऑटोमेटिकली लंग्स भी एक्सपैंड होगा। एक्चुअली आपको पता है <clears throat> लंग्स जो है ना उसमें रिकॉइलिंग का प्रॉपर्टी होता है, समझना बात को, रिकॉइलिंग का प्रॉपर्टी होता है मतलब हम लोग ना चारों तरफ से लंग्स को दबा के रखते हैं। अगर आप उसको थोड़ी भी जगह दोगे ना तो हवा भर के वो एक्सपैंड होगा, फिर दबा दोगे तो वो रिकॉइल हो जाएगा। तो lungs have the property of recoiling. तो अगर आप उसको दबा दोगे तो वो ऐसा डरा सा में बैठा रहेगा, पर अगर तुम उसको छोड़ दोगे, आप बताता हूँ तुझे, तो आप उसको छोड़ दोगे ना तो बढ़िया वो फैलता रहेगा, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। चलो, तो ये लिखा हुआ था जो मैंने पढ़ा। नाउ Breathing में कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं बच्चों, ठीक है। देखिए Breathing और पल्मोनरी वेंटिलेशन, Breathing और पल्मोनरी वेंटिलेशन, Breathing या पल्मोनरी वेंटिलेशन दोनों एक ही चीज है, इससे आप लोग घबराना मत, बिल्कुल भी घबराना मत। बहुत सारे बच्चों को पल्मोनरी वेंटिलेशन दे देता है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं ना, ना मुन्ना ना, अपने को कंफ्यूज नहीं होना है। सांस लेना और पल्मोनरी वेंटिलेशन दोनों एक ही चीज है, ठीक है। इससे क्या करते हो भैया, इससे आप सांस लेते हो। इससे आप क्या करते हो, by which atmosphere air is drawn in and CO2 rich alveolar air is released out. बहुत साइंस का लैंग्वेज इज वेरी डिफिकल्ट। सीधी सीधी बात यह है कि Breathing या पल्मोनरी वेंटिलेशन इज अ प्रोसेस जिसमें आप एनवायरमेंटल एयर को, जिसमें ऑक्सीजन है, उसे अंदर लेते हो, बदले में CO2 भरी एल्वियोलस में जो गैस भरी है उसको बाहर निकालते हो, ठीक है। Diffusion of gases O2 and CO2 across the alveolar membrane. अब आपके पास एल्वियोलाइज में क्या पहुंच गई है बच्चों, अब आपके पास वहां पर ऑक्सीजन पहुंच गई है, उस ऑक्सीजन को ब्लड को दे दो और बदले में उससे CO2 ले लो। उसके बाद जब O2 पहुंच गई है ब्लड में, तो ब्लड की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भैया उसे डेफिनेट जगह पर पहुंचाया जाए, उसे ट्रांसपोर्ट किया जाए। इसलिए हमें इस चैप्टर में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस भी पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद हम इसमें पढ़ेंगे diffusion of O2 and CO2 of the blood in between the blood and tissue. जब आपने उसको टिश्यू के पास ले गए, ठीक है, तो कैसे एक्सचेंज हुआ, कैसे आपने O2 दिया, कैसे आपने CO2 लिया, ये भी पढ़ना है। उसके बाद जो है utilization of O2 by the cells for the catabolic reaction and resultant release of CO2. Cellular respiration, ये चैप्टर 14 में हमें पढ़ना भी है, ठीक है। तो वो जब CO2 O2 ले लेती है, जब टिश्यू O2 ले लेता है, फिर उसका इस्तेमाल वो किस तरीके से न्यूट्रिएंट तोड़ने में करता है, वो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। पर ये स्टेप्स आपको फ्रॉम द 4 नंबर तक के स्टेप्स आपको इस चैप्टर में पढ़ने हैं, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। Now let's talk about the breathing. Breathing is a very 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 interesting process. चलो शुरू करते हैं। क्या है ये Breathing जो है वो दो स्टेप्स में होगा बच्चों, एक है इंस्पिरेशन और एक है एक्सपिरेशन। वो बात बिल्कुल सही है, पूरे दिन हम यही काम करते रहते हैं कि हम सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, ठीक है, ओके डन। जब हम सांस लेते हैं तो एटमॉस्फेरिक एयर जो है वो उसे हम खींचते हैं, और जब हम सांस छोड़ते हैं तो एल्वियोलाइज में जो एयर भरी रहती है उसे हम छोड़ देते हैं, ठीक है। उसके बाद the movement of air in and out of the lungs is carried out by a creating pressure gradient between the lungs and atmosphere. अब इसका मतलब समझना मेरी बात को, ठीक है, ध्यान से देखो। जब दिए हुए एरिया में, मुझे नहीं मतलब कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, मेरे लिए तो मेरा एटमॉस्फेयर क्या है, मेरे लिए तो मेरा एटमॉस्फेयर वो जगह है जहां पर मैं खड़ी हूँ, वो कमरा है जहां पर मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। अब जिस कमरे में मैं खड़ी हूँ वहां पर ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है बच्चों, और मेरे लंग्स में अभी ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम है। This is called as a pressure gradient. मेरी बात समझ रहे हो आपको? जिस कमरे आप लोग तो जिस कमरे में मैं खड़ी हूँ ना मेरे बच्चों, वहां पर ऑक्सीजन का प्रेशर क्या है ज्यादा, वहां पर ऑक्सीजन का प्रेशर क्या है ज्यादा, और यहाँ पर जहां जो मेरे फेफड़े हैं वहां पर ऑक्सीजन का प्रेशर क्या है कम। तो क्या होगा बताइए? तो होगा ये मेरे प्यारे बच्चों कि आप ऑक्सीजन को इनहेल करोगे from higher pressure to the lower pressure, ठीक है।
डन। अच्छा, ये हमेशा ये प्रोसेस चलती रहेगी क्योंकि कभी भी प्रेशर बराबर नहीं हो सकता, ठीक है। अब मेरे लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, ठीक है, मेरे लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर क्या है, कम, ठीक है। वैसे एटमॉस्फेयर में मेरे मेरे चारों तरफ, ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, एक्सहेल। समझ में आई बात, कोई दिक्कत, ठीक है ना। So this is called as pressure gradient. Actually क्या होता है कि मेनली ऑक्सीजन का प्रेशर ग्रेडियंट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड तो अपने आप एक्सचेंज में बाहर ही हो जाती है। Okay, now the inspiration occur, यहां से देखिए इंस्पिरेशन के बारे में मैं आपको बता रही हूँ। Inspiration can occur if the pressure within the lungs, intrapulmonary pressure is less than the atmospheric pressure, ठीक है। सो, आप सांस कब लेते हैं, जब आपका इंट्रापल्मोनरी प्रेशर कम होता है as compare to atmospheric pressure का, ठीक है। मतलब ये है कि नेगेटिव प्रेशर है लंग्स में और पॉजिटिव प्रेशर है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। मतलब अगर आपके लंग्स में हवा का कॉन्सेंट्रेशन, ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम है तो आपका लंग्स नेगेटिव है, एटमॉस्फेयर पॉजिटिव है। मेरा घाटा एटमॉस्फेयर का फायदा, इसमें तेरा क्या घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इनहेल करेंगे, एटमॉस्फेयर की एयर को अंदर लेंगे, तो this is called as pressure gradient. Now similarly जब आप सांस छोड़ते हैं तो आपका पल्मोनरी प्रेशर जो होता है वो ज्यादा होता है। पल्मोनरी प्रेशर मतलब फेफड़े का प्रेशर ज्यादा होता है एज कंपेयर टू एटमॉस्फेयर। मुझे नहीं मतलब है कि क्या है एटमॉस्फेयर, यहां पर मैं जिस जगह पर खड़ी हूं मेरे लिए वही मेरा एटमॉस्फेयर है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में आपका भी क्या है, लंग्स पॉजिटिव एटमॉस्फेयर नेगेटिव, तो आप सांस छोड़ेंगे from the higher concentration to the lower concentration. पर जब आप सांस छोड़ते हैं और सांस लेते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपके सपोर्ट में होती हैं। जब आप सांस लेते हैं और जब आप सांस छोड़ते हैं तो there are different types of body parts which involves in the respiration, जैसे कि स्टर्नम, जैसे कि रिब्स, जैसे कि मसल्स। मेरी बात समझे आप? जैसे कि स्टर्नम, जैसे कि रिब्स, जैसे कि मसल्स, ठीक है। कौन सी मसल्स? इंटरकोस्टल मसल, ठीक है, costal muscle. What is the costal muscle? Costal muscle जो होती हैं ये रिब्स के बीच में प्रेजेंट होती हैं, दो प्रकार की होती हैं, एक होती है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल और एक होती है internal intercostal muscle. External intercostal muscle सांस लेने में मदद करती है, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल सांस छोड़ने में मदद करती है, ठीक है। डन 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 डन। तो कौन कौन मदद करता है सांस लेने में? पहला है डायफ्राम, कैसे भूल गई मैं, अरे रे रे भगवान ये क्या गलती हो गई, डायफ्राम। दूसरा क्या है, specialise set cells set of muscles. कौन सी specialise set of muscle? External intercostal muscle and internal intercostal muscle, ये रिब्स के बीच में उपस्थित होती हैं। जैसे कि अगर आप एक्सटर्नल, अच्छा आपने देखा होगा कि रिब्स जो होती हैं वो आगे से बीच में से जुड़ी होती हैं स्टर्नम से, ठीक है, और पीछे से वो जुड़ी होती है रिब केज से, ए, सॉरी वर्टिब्रल कॉलम से। Sternum is the middle bone is present present into your छाती, ठीक है, स्टर्नम मिडिल बोन होती है, ठीक, इससे जुड़ी होती है रिब्स, रिब्स पीछे जाकर वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ जाती हैं। इतनी बात आपको क्लियर हो गई, ठीक है। अब अपन बात करेंगे किसकी, इतनी बात में किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, what is the external intercostal muscle. Suppose that कि मेरे पास ये दो रिब्स है मेरी, ठीक है, पहले मैं ये पूरा रब कर देती हूँ, ठीक, ध्यान से देखिए। सपोज दैट कि मेरी ये रिब्स है, ठीक, तो सपोज दैट कि ये हो गई मेरी रिब्स, ठीक, ये हो गई मेरी रिब्स। यहां पर मैं एक और बनाऊंगी, देखेंगे what is the external intercostal. पहले मैं थोड़ा सा लेबलिंग कर दूं। ये है आपका स्टर्नम, ठीक है, ये है आपका स्टर्नम और ये है आपका वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, सेम ऐसे ही बना लेते हैं यहाँ पर भी, देखेंगे सब लोग। तो ये हो गया स्टर्नम और ये हो गया वर्टिब्रल कॉलम। सेम चीज, ये हो गया स्टर्नम और ये हो गया वर्टिब्रल कॉलम। नाउ ये हो गई रिब्स, ठीक, ये भी हो गई रिब्स, ठीक। अब क्या होता है देखिए, अगर आपकी मसल वर्टिब्रल कॉलम से शुरू होकर, ध्यान समझिए, स्टर्नल एंड पर खत्म होती हैं, ये दोनों अरेंजमेंट आप ध्यान से देखिए, देख रहे हैं आपको, आपने देखा कि आपकी जो रिब्स होती हैं वो आगे से किससे जुड़ी हुई हैं, स्टर्नम से, पीछे से sternum is the middle bone, और पीछे से वो जुड़ी हुई है वर्टिब्रल कॉलम से। अब एक मसल कौन सी है, EICM, this is the EICM, okay, and this is the IICM, ठीक है। External intercostal muscle, internal intercostal muscle. External intercostal muscle vertebral column से शुरू होती है, स्टर्नम पे खत्म होती है, जबकि इंटरनल इंटरकोस्टल मसल स्टर्नम से शुरू होती है, वर्टिब्रल कॉलम पे खत्म होती है। अरेंजमेंट याद रखिएगा, ठीक है। सो, अब आपको देखना है कि रेस्पिरेशन में कौन कौन हेल्प करता है। डायफ्राम हेल्प करता है, एक्सटर्नल और इंटरनल इंटरकोस्टल मसल हेल्प करती हैं जो कि रिब्स के बीच में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है रेस्पिरेशन, ध्यान से समझिएगा क्या है रेस्पिरेशन, कैसे काम होता है रेस्पिरेशन में। रेस्पिरेशन जो है, आपको मैं एक छाती का डायग्राम दिखाती हूँ, लुक एट दिस, ये समझ में आ गया आपको, क्लियर करती हूँ मैं, ध्यान से देखिएगा।
नाउ <clears throat> देखिए क्या होता है, जब आप सांस लेते हैं तो डायफ्राम जो है वो कंट्रैक्ट होकर नीचे जो है वो क्या होता है, बढ़ता है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट होकर ऐसा नीचे आ जाता है। और जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल होती हैं वो पूरे रिब केज को खींचकर ऐसा ऊपर की ओर लाती हैं। समझो बात को, जब आप सांस लेते हो तो डायफ्राम आपका नीचे की ओर आता है, रिब्स और स्टर्नम आपका ऊपर की ओर आ, आ जाते हैं, तो आपका ये जो एरिया है, जो लंग्स का एरिया है, ये बढ़ जाता है, जिससे आप आसानी से हवा को अंदर भर सकते हैं। मतलब जब आप सांस लेते हैं, देखिए आप, तो आप छाती को ऊपर लाते हैं ना, छाती को ऊपर लाते हैं मतलब रिब्स ऑफ स्टर्नम को ऊपर लाते हैं। कौन खींचता है? एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल खींचकर ऊपर लाती है और डायफ्राम नीचे जाता है। तो आपका जो डायरेक्शन है वो है भैया, आपका डायरेक्शन आगे से भी और नीचे से भी, दोनों से लंग्स का डायमीटर बढ़ जाता है और आप आसानी से हवा को अंदर भर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है, इंस्पिरेशन शुरू होता है डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन से, जो कि इंक्रीज करता है वॉल्यूम थोरेसिक चैम्बर का। ठीक है, in the antero posterior axis. Antero posterior मतलब आगे पीछे ऐसा बढ़ता है ना, तो ये होती है, ऐसा बढ़ाते हैं छाती को आप, तो ये होती है एंटीरियर पोस्टीरियर डायरेक्शन, आगे पीछे से बढ़ाते हैं आप। ठीक है, और जब डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है तो बेसिकली आप नीचे से कैविटी को बढ़ाते हैं, जो लंग्स कैविटी है। The contraction of external intercostal muscle lift up the ribs and the sternum. ठीक है, तो आपने uh, छाती को ऊपर कैसे किया, मतलब आपने ऐसी डायरेक्शन कैसे बढ़ाई, क्योंकि आपने रिब्स और स्टर्नम को आगे की ओर खींच लिया by the help of external intercostal muscle. ठीक है, ओके, तो जिसकी वजह से causing an increase in the volume of thoracic chamber in the dorsoventral axis. ठीक है, आगे पीछे से। Okay, now the overall increase in the thoracic volume causes a similar increase in the pulmonary volume. ठीक है, तो इस तरीके से आपका जो लंग्स है वो एक्सपैंड होगा, उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा हवा जो है वो भर सकते हैं। कोई दिक्कत इसमें? तो आपने आगे और पीछे और ऊपर और नीचे दोनों डायरेक्शन से हवा लंग्स की कैविटी को इंक्रीज किया, जिससे लंग्स का कैविटी बढ़ गया और आप आसानी से हवा को अंदर लाने लगे। ठीक है बच्चों, now next thing, overall increase in thoracic volume causes a similar increase in the pulmonary volume. ये मैंने आपको अभी बताया। Increase in the pulmonary volume decrease the intrapulmonary pressure to less than the atmospheric pressure, which forces the air from outside to move inside. ठीक है, अब क्या होता है कि जब आप लंग्स को एक्सपैंड करते हैं उस समय पर लंग्स पर हवा क्या है, कम है। एक्सपैंड क्यों करना है, यहाँ पर अभी आप इसको बढ़ा क्यों रहे हैं, ऐसा और ऐसा बढ़ा क्यों रहे हैं आप, ऐसा और ऐसा इसलिए बढ़ा रहे हैं क्योंकि आपको उसमें हवा भरनी है। आप हवा भरने वाले हैं, इस क्यों भर रहे हैं, क्योंकि लंग्स में अभी एटमॉस्फेरिक जो हवा का प्रेशर है वो क्या है, कम, और एटमॉस्फेयर में ज़्यादा है, तो एटमॉस्फेयर में हवा क्या होगी, कम, ज़्यादा से कम की ओर आने लगेगी। मेरी बात समझे आप? आपने रिब्स और स्टर्नम को ऊपर की ओर खींचा, you are doing like this, ठीक है, मतलब एक्चुअली ये ऐसा हो रहा है, ये ऐसा और रिब्स ऐसे, ठीक है। तो ये हो गई, ध्यान से देखो यहाँ पर कैसे कैविटी बढ़ती, मैं आपको समझाती हूँ, मैंने आपको वीडियोस भी दिखाए थे। जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल स्टर्नम को ऊपर की ओर और रिब्स को ऐसा ऊपर कर देती हैं, ठीक है। तो ये कौन सी डायरेक्शन हो गई, ये देखो, ये यहाँ से बढ़ गया और रिब्स ऐसा हो गई, तो ये कौन सी हो गई, एंटीरियो लेटरल डायरेक्शन, ठीक है। और ये हो गई डोर्सो वेंट्रल डायरेक्शन, ठीक है, पीछे से आगे की ओर। तो आपकी कैविटी ऐसी भी बढ़ गई, ये पूरा बढ़ गया और स्टर्नम ने ऊपर उठाया तो जिसकी वजह से आगे भी बढ़ गया, डायफ्राम नीचे गया तो नीचे से भी बढ़ गया, मतलब यहाँ से भी खाली हो गए आप, ऊपर से यहाँ से भी खाली हो गए और डायफ्राम नीचे गया तो यहाँ से भी खाली हो गए। तो कुल मिला के आपकी यहाँ से भी डायरेक्शन बढ़ती है, स्टर्नम ऊपर जाता है तो यहाँ पे भी डायरेक्शन बढ़ती है, और रिब्स जो होती हैं वो ऐसे जाती हैं, ठीक है, रिब्स थोड़ी ऊपर जाएंगी, रिब्स कैसे करेंगे, ऐसे जाएंगी, तो यहाँ की भी डायरेक्शन एंटीरियो लेटरल डायरेक्शन, यहाँ पे लिखा भी हुआ है कहीं देखिएगा, एंटीरियो पोस्टीरियर, इसको आप एंटीरियो लेटरल डायरेक्शन भी कह सकते हैं, ठीक है, वो भी बढ़ जाती है। मतलब कुल मिला के पूरा थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ गया है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेरिक एयर अंदर की ओर आ रही है, ठीक है ना बच्चों। अब देखो जब रिलैक्सेशन होगा डायफ्राम का तो क्या होगा, डायफ्राम ऊपर आएगा, रिब्स ऐसी गई थी तो रिब्स अपनी जगह पर आएगा, स्टर्नम अपनी जगह पर जाएगी, तो ये लंग्स के ऊपर एक दबाव बनाएंगे। जब दबाव बनाएंगे तो जो हवा भरी हुई है अब, क्योंकि आपने ऑक्सीजन भर के एक्सचेंज कर लिया, बदले में कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया, तो जब आप दबाव बनाएंगे, रिब्स अपनी दबाव बनाएंगे, स्टर्नम अपना दबाव बनाएगा, डायफ्राम अपना दबाव बनेगा, लंग्स दब जाएगा, हवा बाहर निकल जाएगी, ठीक है, डन, ओके। जिससे आपका पल्मोनरी थोरेसिक वॉल्यूम डिक्रीज होता है, जिससे पल्मोनरी वॉल्यूम भी डिक्रीज होता है और हवा आपकी बाहर की ओर हो जाती है, ठीक है। नाउ अभी क्या लिखा हुआ है यहाँ पे देखा नहीं मैंने, चलो। Now relaxation of the diaphragm and the intercostal muscles returns the diaphragm and sternum to the normal position, reduce the thoracic volume, thereby the pulmonary volume, ठीक है। This leads to an increase in the intrapulmonary pressure. <laughs> भैया बंद करना एक मिनट, बंद करो। Which leads to increase in the intrapulmonary pressure, which is slightly above to the atmospheric pressure, causing the expulsion of the air from the lungs. Now what ये लाइन क्या कहना चाह रही है, let me explain you. क्या है कि <clears throat> जब आप, जब आपकी थोरेसिक कैविटी बढ़ जाती है, थोरेसिक मतलब छाती की कैविटी, स्टर्नम ऐसा, रिब्स ऐसा, डायफ्राम नीचे, तो यहाँ से भी हवा भरेगी, यहाँ पर भी लंग्स एक्सपैंड हो सकता है, यहाँ पर भी लंग्स एक्सपैंड हो सकता है और नीचे भी लंग्स इस पे एक्सपैंड हो सकता है। तो अब आप क्या करोगे, हवा को धीरे धीरे लंग्स के अंदर भरते जाओगे, भरते जाओगे, भरते जाओगे, भरते जाओगे, भर गई लंग्स के अंदर हवा, ठीक है। अब आपका लंग्स का air pressure atmospheric air pressure से ज्यादा है, मतलब lungs positive, atmosphere negative. Now अब रिब क्या है, नीचे आएगी, ठीक, डायफ्राम क्या है, ऊपर आएगा, स्टर्नम क्या है, अंदर की ओर आएगा। तो सब कुछ अपने अपने पोजीशन पे आएगा। जब ये सब कुछ क्यों हो रहा है, आईआईसीएम के थ्रू, ठीक है। अब अब क्या होगा, लंग्स पॉजिटिव प्रेशर में है, एटमॉस्फेयर नेगेटिव प्रेशर में है, तो लंग्स पे दबाव बढ़ेगा, तो जिसकी वजह से लंग्स की जितनी हवा है वो सब बाहर की ओर फोर्सफुली या नॉर्मली भी एक्सपेल एक्सपेल हो जाएगी, ठीक है। इस प्रोसेस को आप क्या कहते हो बच्चों, इस प्रोसेस को हम एक्सपिरेशन कहते हैं, जो कि फिगर 17.2 बी में आपको दिखाई दे रहा है कि स्टर्नम नीचे, हवा बाहर, डायफ्राम ऊपर। Done. Now we have the ability to increase the strength of inspiration and expiration with the help of additional muscle in the abdomen, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के ये है कि हम अगर <clears throat> अपनी जो एब्डोमिनल मसल्स होती हैं उनके थ्रू हम अपने एब्डोमेन मतलब सांस लेने की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो जब आप पेट से सांस लेते हैं मतलब आप अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। नॉर्मल ह्यूमन बीइंग 12 से 16 बार ब्रीथ करता है और the volume of air involve in the breathing movement can be estimated by using spirometer. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये NEET में आ सकता है, जो कि विभिन्न प्रकार के पल्मोनरी फंक्शंस को डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो <clears throat> द वॉल्यूम ऑफ एयर, जितना हवा आप ले रहे हैं, अंदर सांस ले रहे हैं, सांस छोड़ रहे हैं, आ, कैसा Breathing मूवमेंट है, मतलब टोटल कितनी हवा आपने ली एक मिनट में, वो सब हम स्पायरोमीटर से डिटेक्ट कर सकते हैं। लंग्स में विभिन्न प्रकार की बीमारियां, मतलब अगर आप कम सांस ले पा रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगा, तो स्पायरोमीटर से the volume of air which we have inhaled and exhaled, ये सब उससे पता चल जाता है। अब बच्चों <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये जो है ना, इसके क्वेश्चंस आपको NEET में पूछे जाते हैं, ठीक है, और आपके एग्जामिनेशन में भी पूछे जा सकते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब आप देखिए क्या है ये, ठीक है। Let's start tidal volume. Tidal volume का मतलब ये है कि एक बार में आप कितना सांस लेते हैं और कितना सांस छोड़ते हैं, उसे कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। मतलब if I am standing over here and I am doing like, तो एक बार में नॉर्मली, मतलब आपको दम नहीं लगाना है, एक बार में नॉर्मली आप कितना सांस लिए और कितना सांस छोड़े उसका अमाउंट कहलाता है टाइडल वॉल्यूम, ठीक है, और वो होता है 500 ml, ठीक है। तो नॉर्मली आप एक बार में कितना सांस लेते हो, कितना सांस छोड़ते हो, उसका वॉल्यूम होता है 500 ml। तो एक मिनट में आप करिए 500, आप करिए एक मिनट में, आ, हम कह सकते हैं वन मिनट, ठीक है। तो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के एक मिनट में आप करीब 6000 से 8000 ml जो है उतना गैस एक्सचेंज करते हैं। मेरे आपको ये बात समझ में आई, ये क्लियर हुआ कि एक बार नॉर्मल इंस्पिरेशन मतलब नॉर्मल सांस लेने और नॉर्मल सांस छोड़ने में जितनी हवा आप एक्सचेंज करते हैं और लेते हैं उसे कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। मतलब आप 500 ml हवा एक्सचेंज नॉर्मल इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के दौरान एक्सचेंज करते हैं, टोटल बता रही हूं मैं। और टोटली आप एक मिनट में कितना हवा एक्सचेंज करते हैं, कितना लेते हो, कितना छोड़ते हैं, टोटल बता रही हूं मैं। It is eight thousand, six thousand to eight thousand M L, ठीक है। Now inspiratory reserve volume, 500 ml हवा तो तुम ले ही रहे हो, ठीक है, पर if you are doing like this, look at me very careful, if I am doing like, देखो अब अशोक भाई यहाँ बैठे नॉर्मली सांस ले रहे हैं, पर अगर वो अचानक से ऐसा करे, ठीक, तो 500 ml के अलावा आप और कितना सांस अपने फेफड़ों में भर सकते हो, इसे कहते हैं इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। मतलब टाइडल वॉल्यूम के अलावा आप और कितना एक्स्ट्रा कितना डाल सकते हो, ठीक है, वो कहलाता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। एक बार फोर्सफुल इंस्पिरेशन से आप करीब तीन हजार, ढाई हजार से तीन हजार एम एल तक हवा भर सकते हो। ऐसे ही अगर आप फोर्सफुल एक्सपिरेशन कर रहे हो तो कितना हवा आप बाहर निकाल सकते हो फोर्सफुली, उसे कहते हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। ये होता है 1000 टू 1100 ml। तो नॉर्मल सांस लेने में 500 ml हवा इन्वॉल्व है, फोर्सफुल इंस्पिरेशन में आप 2500 से 3000 हवा ले सकते हैं। फोर्सफुल एक्सपिरेशन से कितना हवा फोर्सफुली आप छोड़ सकते हैं, 1000 से 1100 ml। Now residual volume, देखिए फोर्सफुली सांस छोड़ने के बावजूद जितना हवा आपके लंग्स में बना रहता है उसे कहते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम। मेरी बात समझे आप? फोर्सफुली एक्सपिरेशन करने के बावजूद जितना हवा आपकी लंग्स में बना रहता है, फोर्सफुली हवा छोड़ने के बावजूद भी अगर आपके लंग्स में हवा है तो उस वॉल्यूम को आप कहते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम, जो कि 1100 से 1200 ml होती है, ठीक है, ओके। तो इससे हम लोग ये सब कैपेसिटी से हम अपने लंग्स का फंक्शन डिटेक्ट कर सकते हैं। नाउ इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, ठीक है, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी का मतलब है तुम्हारे लंग्स की क्षमता, मैक्सिमम तुम अपने लंग्स में एक बार में कितनी हवा भर सकते हो, ठीक है। मतलब एक बार नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद मैक्सिमम आप कितना हवा भर सकते हो। तो टाइडल वॉल्यूम तो तुम भर ही रहे थे, ठीक है, साथ में तुम ढाई हजार आईआरवी की भी भर लो, तो ये कितनी हो गई, तीन हजार एम एल। समझ में आई बात? तो टाइडल वॉल्यूम तो तुम भर ही रहे थे, ढाई हजार हो गई मैक्सिमम वाली, मतलब एक बार फोर्सफुली इंस्पिरेशन से आप ढाई हजार से तीन हजार ही ले रहे थे ना, देखो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये देखो, ठीक है। तो इसका कितना था, पच्चीस सौ से तीन हजार एम एल। तो देखिए मैंने पच्चीस सौ लिख भी दिया यहाँ पर, तो इतना ही हवा ले रहे थे ना आप, दोनों टोटल करेंगे तो करीब तीन हजार से साढ़े तीन हजार आएगा। इंस्पा एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, एक बार नॉर्मल सांस लेने के बाद मैक्सिमम कितना छोड़ सकते हो आप, तो मैक्सिमम आप टाइडल वॉल्यूम तो छोड़ ही रहे थे, साथ में आपने ग्यारह सौ एम एल ये भी छोड़ दिया, ठीक है, तो कितना हो गया करीब सोलह सौ एम एल, पंद्रह सौ से सोलह सौ एम एल, ठीक है। ये इतना ही वॉल्यूम है, आप देखिए, ये देखिए, हाँ, तो ग्यारह सौ से एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या था कि फोर्सफुली एक बार में कितना छोड़ सकते हो, करीब ग्यारह सौ एम एल। तो टाइडल वॉल्यूम तो बेटा तुम छोड़ ही रहे थे, टाइडल वॉल्यूम ले रहे हो, टाइडल वॉल्यूम छोड़ रहे हो, तो उसका तो ऐड करना ही पड़ेगा साथ में ईआरवी, ठीक है। नाउ फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ नॉर्मल सांस छोड़ने के दौरान कितना हवा लंग्स में भरा हुआ है, तो एक तो रेजिडुअल वॉल्यूम भरा ही रहता है चाहे कुछ भी कर लो, पर एक हवा होती है which is called as ERV, ये तभी बाहर होती है जब आप तेज से सांस छोड़ते हो, नॉर्मल सांस छोड़ने के दौरान ये बाहर नहीं होती है। तो नॉर्मल सांस छोड़ने के दौरान आपकी सिर्फ टाइडल वॉल्यूम बाहर होती है, जब तक आप फोर्सफुली एक्सपायर नहीं करेंगे ये वाली वॉल्यूम बाहर नहीं होगी। तो नॉर्मल सांस छोड़ने से आपने पाँच सौ एम एल बाहर कर दिया, पर अभी भी आपका एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और रेजिडुअल वॉल्यूम वहां पर बचा हुआ है, तो कितना होगा बताइए, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी ग्यारह सौ हो गया ईआरवी और ग्यारह सौ हो गया आरवी, तो करीब हो गया बाईस सौ एम एल। तो नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद भी इतनी हवा आपके लंग्स में बची रहती है। Now vital capacity, vital capacity का मतलब यह है कि आदमी जो है, लिखा हुआ the maximum volume of air, volume of air a person can breathe in after forceful expiration including ERV, TV and IRV, ठीक है। मतलब ये है कि आप मैक्सिमम कितना हवा ले सकते हैं, ठीक है। और वाइटल कैपेसिटी, वाइटल कैपेसिटी का मतलब ये है कि रेजिडुअल वॉल्यूम को छोड़कर कितना हवा तुम एक्सचेंज मैक्सिमम कर सकते हो। तो तुम ईआरवी भी एक्सचेंज कर सकते हो, दम लगा के सांस छोड़ो, दम लगा के सांस लो तो तुम ये भी ले सकते हो, और तुम्हारे लंग्स में टीवी तो एक्सचेंज होता ही रहता है। तो ईआरवी कितना पढ़ा है हम लोगों ने, ग्यारह सौ एम एल, ठीक है। आईआरवी कितना पढ़ा हमने, करीब पच्चीस सौ एम एल, और टीवी हम पढ़ रहे हैं पांच सौ एम एल, तो कितना हो गया ये करीब पच्चीस सौ और पांच सौ, तीन हजार, तीन हजार और इकतीस सौ, फोर्टी वन हंड्रेड एम एल, ठीक है। तो ये तुम्हारे लंग्स की वाइटल कैपेसिटी है कि तुम करीब साढ़े चार हजार तक एम एल की हवा अपने लंग्स से एक्सचेंज कर सकते हो, ले सकते हो, छोड़ सकते हो। रेजिडुअल वॉल्यूम को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि वो लंग्स की वाइटल कैपेसिटी नहीं है, वो हवा हमेशा बनी रहती है और वो एक्सचेंज में भाग नहीं लेती। तो आपके फेफड़ों की वह क्षमता जिस इतनी हवा जो कि एक्सचेंज में भाग लेती है, ईआरवी को फोर्सफुली छोड़ सकते हैं, आईआरवी को फोर्सफुली ले सकते हैं और टीवी को तो हम ले ही और छोड़ रहे हैं। तो कुल मिला के आपके फेफड़ों की वह क्षमता जो कि एक्सचेंज में भाग लेती है, रेजिडुअल वॉल्यूम को वी कांट काउंट बिकॉज वो टोटल लंग कैपेसिटी में आएगा कि कितना भर सकते हो हाफ हवा या लंग का कितना कैपेसिटी छोड़ने और लेने का, पर वाइटल में वो नहीं आता क्योंकि वो एक्सचेंज होने वाला पार्ट नहीं, वो हमेशा रहता है। नाउ टोटल लंग कैपेसिटी का मतलब ये है कि तुम कितना हवा, मैक्सिमम कितना हवा छोड़ सकते हो और कितना हवा भर सकते हो। देखो तो इसका काउंट हो जाएगा आरवी, रेजिडुअल वॉल्यूम तो हमेशा रहेगा, फोर्सफुली हम इतना छोड़ सकते थे, टीवी तो हमेशा रहेगा ही और फोर्सफुली हम इतना ले सकते थे, ठीक है। तो कुल मिला के फोर्टी वन हंड्रेड में ग्यारह सौ एम एल और जोड़ दीजिए तो करीब बावन सौ एम एल आएगा। तो आपकी टोटल लंग कैपेसिटी साढ़े पांच हजार से छह हजार होती है। और ये देखिए यहाँ पर आपने लिखा भी है कि टोटल एक मिनट में आप जो है इतना हवा एक्सचेंज करते हैं, तो आपकी टोटल लंग कैपेसिटी करीब साढ़े पांच हजार से छह हजार एम एल होती है, जिसमें मैक्सिमम हवा भी भरी गई, मैक्सिमम हवा छोड़ी भी गई, रेसिडुअल वॉल्यूम को भी काउंट किया और टाइडल वॉल्यूम तो आप कहीं छोड़ भी नहीं सकते, ठीक है। तो ये हुए lung capacity, very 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 V V V important, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके NEET में ना पूछे जाते हैं, ठीक है। इनसे इनका वॉल्यूम आपको तीन बार पढ़ेंगे बराबर याद हो जाएगा, बराबर, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको बहुत ही कम याद करने हैं, मैंने तो और भी आपको बताया है, ठीक है। और मैंने आप रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स के बारे में मेरे लेक्चर्स देखिए आप, उसमें तो मैंने बकायदा डायग्राम के साथ बताया है, ठीक है। चलो अब आ जाओ, next is exchange of gases, ठीक है। This is a very important point, exchange of gases. देखिए क्या है, alveoli are the primary site of exchange, as we know that. Why the alveoli are the primary site of the exchange? Because alveoli is surrounded by the blood vessel. So जो भी गैस हम alveoli में भर रहे हैं, we have to deliver those gases to the blood, and जो भी blood में waste gases है, the blood should be delivered to the alveoli. Done, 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 done. Now the exchange of gases Occur in between the blood and tissues, ठीक है, ये भी बात बिल्कुल सही है कि ब्लड को टिश्यू को ऑक्सीजन देना पड़ेगा और टिश्यू बदले में क्या देगा ब्लड को, carbon dioxide. O2 and CO2 are exchange in these side by the simple diffusion. वैसे भी मैं आपको बताऊं कि पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोई भी एक्सचेंज आप गैसेस का कर रहे हैं तो कोई और मेथड नहीं है मेरे लाल, मेथड तो सिर्फ एक ही है, वो है सिंपल डिफ्यूजन। ज्यादा है तो दे दो, कम है तो ले लो, ठीक है। नाउ सॉल्युबिलिटी, अच्छा किस पर डिपेंड करता है, गैस को आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं तो कोई किसी चीज पर डिपेंडेंस होगी, क्या है, कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो गैसेस ट्रांसपोर्ट को इनहिबिट करते हैं, कौन से किस फैक्टर पे गैसेस की ट्रांसपोर्टेशन डिपेंडेंट होती है। सबसे पहले solubility of gases and thickness of the membrane, ठीक है। देखो भैया सीधी बात ऐसे है कि अगर तुम्हारी गैस जो है वो ब्लड में ज्यादा डिसॉल्व होती है, मेरी बात समझ रहे हो, अगर तुम्हारी गैस ब्लड में ज्यादा डिसॉल्व या किसी भी मीडियम में ज्यादा डिसॉल्व होती है तो वो जल्दी ट्रांसपोर्ट होगी, ठीक है। कम डिसॉल्व होती है तो कम ट्रांसपोर्ट होगी। अगर जिस मीडियम से आपको कहीं पहुंचाना है, अगर जहां से आपको जहां पहुंचाना है वहां पर बीच में बहुत मोटी दीवार हो तो कम डिलीवर होगा। तो डिपेंड करता है जो गैस आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं उसकी सॉल्युबिलिटी क्या है और जहां पर आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं उसकी मेम्ब्रेन क्या है, कितना मोटा है वो, ठीक है, ओके, ठीक है। तो ये रेट ऑफ डिफ्यूजन को इफेक्ट करते हैं। Less soluble less transportation, more soluble more transportation, thick surface less transportation, तो ये चीजें हैं, ठीक है। Now a pressure contributed by individual gas in the mixture of gases is called partial pressure. Important question है ये। What do you mean by partial pressure? किसी मिक्सचर ऑफ गैस में किसी एक गैस के द्वारा अप्लाई किया गया प्रेशर, सपोज दैट चिट्टू बिट्टू मिंटू चिंटू सब लोग खड़े हैं, ऊपर से चिंकी आ गई, so the Chinki making a pressure into the whole Chittu Bittu Mintu Chintu, so the pressure applied by the Chinku in all over them is called as the partial pressure of Chinki, ठीक है। नाउ पार्शियल प्रेशर को हम हमेशा P से डिनोट करते हैं, PCO2, PO2, PN2, anything, ठीक है। अब हमेशा पार्शियल प्रेशर जो है, हमें रेस्पिरेशन में दो ही पार्शियल प्रेशर के बारे में बात करना है, एक है O2 और एक है CO2, ठीक है। नाउ अब हम देखते हैं पार्शियल प्रेशर का एक टेबल है, आ जाओ, NCERT का ही टेबल है, मैंने कहीं और से लगाया नहीं है इसको, एज इट इज लगाया है। देखिए टेबल 17.1 हमको ये बता रही है कि partial pressure in mmHg of oxygen, हमेशा प्रेशर को mmHg में बताते हैं, of oxygen and carbon dioxide at different parts involve in the diffusion in comparison to the atmosphere. मतलब कुल मिला के यहाँ पर गैसेस हैं और यहाँ पर हम लोगों को कंपैरिजन बताया गया है, ठीक है। देखिएगा कैसे कंपैरिजन बताया गया है, देखिए एटमो रेस्पिरेटरी गैस ऑक्सीजन को देखेंगे ध्यान से। ऑक्सीजन है एटमॉस्फेरिक एयर पर 159 mmHg प्रेशर है ऑक्सीजन का, अच्छा खासा है। एल्वियोलाइज पर ऑक्सीजन का प्रेशर कितना है? 104 mmHg, डन। फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन का प्रेशर कितना है? 40 mmHg। ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना है? 95, कितना है? 95। और टिश्यूज में ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजन का प्रेशर कितना है? 40 mmHg। ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का देखिए एटमॉस्फेयर में बहुत कम है, जबकि लंग्स में बहुत ज्यादा है, ठीक है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में और ज्यादा ऑक्सीजन से ज्यादा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन से कम है और टिश्यूज में ऑक्सीजन से ज्यादा है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो टिश्यूज से किसको दे दी जाएगी? ब्लड को। और ब्लड में ऑक्सीजन ज्यादा है तो ब्लड से किसको दे दिया जाएगा? टिश्यूज को, ठीक है। अब इस समय पर ब्लड के पास, ठीक है, ये ब्लड हो गया, इतनी कहानी समझ में आई। नाउ नेक्स्ट थिंग, आगे आपको और चीजें क्लियर होंगी। नाउ ये फिगर आप ध्यान से देखिए, आपको चीजें और ज्यादा समझ में आएंगी। जब आप सांस लेते हैं तो आपके एल्वियोलाइज पे, जो एल्वियोलाइज है लंग्स की, वहां पर ऑक्सीजन का प्रेशर होता है 104 mmHg, और कार्ब जो सांस ले रहे हो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी आती है, तो वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कितना हो गया? 40 mmHg, ठीक है। नाउ अब क्या होगा, ऑक्सीजन जो है हम लोग किसको दे देंगे? ब्लड को, पल्मोनरी वेन को। पल्मोनरी वेन हार्ट में आएगी, हार्ट से निकलेगी aorta, systemic arteries. Systemic artery जो है ये क्या रखती है? ये रखती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। क्या रखती है बच्चों? Oxygenated blood. यहां पर देखिए ब्लड में दोनों प्रकार की गैसेस हैं, जैसे कि ऑक्सीजन भी है ब्लड में और कार्बन डाइऑक्साइड है। पर आप क्या देख रहे हैं कि ऑक्सीजन का प्रेशर ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना है, अभी बताया था 95 mmHg, और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कितना है? 40 mmHg, ठीक। तो ऑक्सीजन ज्यादा, कार्बन डाइऑक्साइड कम। जब आप इसको टिश्यूज के पास से गुजारेंगे, क्योंकि सिस्टेमिक आर्टरी पूरे बॉडी के हर पार्ट में जाती है, तो ब्लड से क्या दे दोगे आप टिश्यू को? ऑक्सीजन, और टिश्यू से आप क्या ले लोगे? कार्बन डाइऑक्साइड। अब ऐसी कंडीशन में अभी ब्लड में क्या था कि ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा था और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर बच्चों कम था। ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा होने की वजह से आपने ऑक्सीजन टिश्यू को दे दी, बदले में टिश्यू ने आपको क्या दिया by the diffusion? Carbon dioxide. अब आपके ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो गया और ऑक्सीजन कम हो गया, क्योंकि ऑक्सीजन आपने टिश्यू को दे दी, इसलिए यहाँ का ब्लड जो है रेड दिख रहा है, यहाँ का ब्लड ब्लू ब्लू दिख रहा है। अब आप जब इसको देखेंगे तो यहाँ पर O2 का प्रेशर हो गया 40 mmHg जबकि CO2 का प्रेशर हो गया 45 mmHg, पांच का डिफरेंस है पर मेजर है। उसके बाद ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वेन्स से जाएगा राइट पार्ट में, राइट पार्ट से फिर ये जाएंगे लंग्स में, और लंग्स में जो है यहां से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर दिया जाएगा, इवन ऑक्सीजन को भी बाहर कर दिया जाएगा। समझ में आई बात? तो ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि इंस्पायर्ड एयर में सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन होती है, उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड होती है और एक्सपायर्ड एयर में भी कार्बन ऑक्सीजन होती है। तो एक इंस्पायर्ड एयर में कार्बन डाइऑक्साइड होती है, एक्सपायर्ड एयर में ऑक्सीजन होती है। इवन मैं आपको बताऊं कि आप सिर्फ जितनी लेते हैं ना आप ऑक्सीजन, उसका सिर्फ और सिर्फ मात्र सिर्फ और सिर्फ चार परसेंट यूज करते हैं, बाकी पूरा आप एक्सहेल कर देते हैं। इतनी बात आपको समझ में आई कि जब आप टिश्यू के पास ब्लड को लेके जाते हैं तो ऑक्सीजन का प्रेशर 95 mmHg होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का 40। जब टिश्यू कार्बन डाइऑक्साइड दे देता है, ऑक्सीजन ले लेता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर सिर्फ पांच mmHg बढ़ता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कितना हो गया 45 और ऑक्सीजन का हो गया 40। ये दोनों गैसेस जाएंगे एल्वियोलाई में और ये बाहर हो जाएंगे, क्योंकि अब हमारे पास फ्रेश ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रहा है। नाउ <clears throat> अब देखेंगे ध्यान से, a gradient is present, a gradient is present for O2, ठीक है, a gradient is present, भैया वॉल्यूम धीरे करो उसका, हाँ चलने दो, वीडियो चलने दो, कितना मिनट हुआ है? A gradient is present for CO2 in the opposite direction from the tissues to the blood and blood to the alveoli, ठीक है। ग्रेडियंट आपको समझ में आया कि हमेशा जो एक्सचेंज होता है वो टिश्यू से ब्लड और ब्लड टू एल्वियोलाई होता है। टिश्यू कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड को देता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ब्लड लेके जाता है एल्वियोलाई में, एल्वियोलाई को कार्बन डाइऑक्साइड दे, एल्वियोलाई को ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड दे देता है, बदले में O2 ले लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई जो है उसे बाहर कर देती है। Now as the solubility of carbon dioxide is 20 to 25 times higher than the O2, ठीक है, the amount of CO2 that can be diffused through the diffusion membrane per unit difference in the partial pressure is much higher as compared to the O2. जो CO2 की solubility होती है वो करीब 20 से 25 टाइम्स ज्यादा होती है as compared to the O2, ठीक है, इसलिए आ, जो CO2 होती है वो आसानी से डिफ्यूज हो सकती है as compare to the oxygen, ठीक है। अब पर आपको ये जानना जरूरी है कि ये आपकी एल्वियोलर है, एल्वियोलाइज है, और ये आपकी ब्लड वेसल है। तो ब्लड वेसल की भी अपनी एक परत होगी, एल्वियोलाइज की भी अपनी एक परत होगी। Then alveoli have to transfer the oxygen to the blood and blood have to have the transfer the oxygen to the alveoli. तो उन्हें ना परतों को पार करके जाना पड़ेगा, ठीक है। अब जो डिफ्यूजन मेम्ब्रेन होती है वो तीन चीजों से, तीन, तीन लेयर्स होती हैं। एक होती है एल्वियोलस की लेयर, एक होती है ब्लड वेसल की लेयर, एक होती है उन दोनों के बीच की लेयर। तो बेसिकली जब आप किसी गैस को एक्सचेंज करते हैं from the alveoli to the blood, so you have to, you have to transfer, you have to pass on three layers. Number one the layer of alveoli जो कि सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी होती है। नंबर टू बीच की लेयर जो कि बेसमेंट सब्सटेंस, बेसमेंट मेम्ब्रेन भी कहते हैं। और number three layer is the layer of the blood vessel जिसको आप कहते हैं एंडोथीलियम। ठीक है, तो आप ऑक्सीजन को सबसे पहले पास करेंगे एल्वियोलस लेयर से, फिर वो आएगी बेसमेंट मेम्ब्रेन में, फिर वो एंडोथीलियम को पार करते हुए ब्लड वेसल में आ जाएगी। ठीक है, सो यही चीज लिखा भी हुआ है। The diffusion membrane is made up of three major layer, namely thin squamous epithelium of alveoli, endothelium of uh, blood vessels and basement substance जो कि एक सपोर्टिंग लेयर होती है और ये पाई जाती है इन दोनों के बीच में। ठीक है, done. However, the total thickness is much less than a millimeter. भले ही अच्छा एंडोथीलियम एक सिंगल लेयर होती है, डबल वबल नहीं, सिंगल लेयर होती है। ठीक है, नाउ चाहे भले ही ऑक्सीजन को या कार्बन डाइऑक्साइड को तीन लेयर्स को पार करना हो, पर फिर भी इन तीनों लेयर की थिकनेस एक मिलीमीटर से भी कम होती है, बहुत ही कम। ठीक है, now therefore all the factors in our bodies are favorable for diffusion of O2 from the alveoli and tissues, that CO2 from tissues to alveoli. ठीक है, कुछ नहीं बकवास है, वो ये बोल रहा है कि भैया सारी कंडीशन फेवरेबल होंगी तो हम ऐसे ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। नाउ बच्चों अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके भी क्वेश्चन NEET में पूछे जा सकते हैं आपसे। ठीक है, इसके भी क्वेश्चन आपसे NEET में पूछे जा सकते हैं, देखेंगे। Blood is the medium of transport for O2 and CO2. Getting my point? Blood is the medium for the transportation of O2 and CO2. 97% of O2 is transported by RBCs in the blood. Remaining 3% of O2 is carried out by the dissolved state through the plasma. Nearly 20 to 25% of CO2 is transported by the RBCs, where 70% of it is carried out by the bicarbonate. About 7% of CO2 is carried out by the dissolved state. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, कान खोलकर सुनो। 97% जो O2 है, ठीक है, 97% जो O2 है, 97% जो O2 है बच्चों, वो हीमोग्लोबिन से बाइंड होकर ट्रांसपोर्ट होता है, हीमोग्लोबिन बाइंड स्टेट में ट्रांसफर होता है।
थ्री परसेंट जो ऑक्सीजन होती है वो डिसॉल्व स्टेट में ट्रांसफर होती है। किस में डिसॉल्व स्टेट में? प्लाज्मा में डिसॉल्व होकर ट्रांसफर होती है। नाउ CO2 की बात करेंगे तो करीब 20 टू 25% ऑफ CO2 ये होती है हीमोग्लोबिन से बाइंड स्टेट में, ठीक है, ओके। नाउ 70% जो होती है ये बाइकार्बोनेट फॉर्म में होती है, बाइकार्बोनेट फॉर्म में, और करीब 7% होती है, थोड़ा सा इसको दूर लिखूं, अराउंड 7% जो CO2 है ये होती है डिसॉल्व स्टेट में। इस पूरी कहानी का अन... मैंने लिख दिया आपको, ठीक है। Now look at, listen to me very carefully. देखिए क्या होता है, आपके आरबीसी में हीमोग्लोबिन की मात्रा बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। मेरी बात समझ रहे हैं आप? अगर आपके बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा अच्छी नहीं है तो बहुत गड़बड़ काम है बच्चों, ठीक है, बहुत ही गड़बड़ काम है। देखो क्या होता है, मेरी बात को ध्यान से समझना। हीमोग्लोबिन जो होता है ये क्या करता है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को बाइंड कर लेता है। हीमोग्लोबिन में पैकेट्स होते हैं, पॉकेट्स होते हैं, आप ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन मेरे लेक्चर में से देखना, ठीक है। तो वो ऑक्सीजन को बाइंड कर देते हैं और फिर टिश्यूज में जाकर छोड़ देते हैं। मेरी बात समझ रहे हो आपको? ये ऑक्सीजन को टिश्यूज में जाकर छोड़ देते हैं, डन। अब सारा, ऑलमोस्ट सारा जो ऑक्सीजन होता है वो इसी प्रोसेस से ट्रांसफर होता है। हीमोग्लोबिन बाइंड करता है, टिश्यूज में छोड़ता है। तीन परसेंट जो होता है, we have two components of the blood, blood and blood cells and plasma. 97% तो आरबीसी से बाइंड होकर और 3% जो है वो प्लाज्मा से ट्रांसफर होता है। अब 20 टू 25% जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हीमोग्लोबिन के अमाइन से ट्रांसपोर्ट होता है, पढ़ाऊंगी मैं। और 70% जो होता है वो बाइकार्बोनेट फॉर्म में होता है, क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं इसको हम लोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, Hamburger effect, okay. Now 7% ऐसे ही प्लाज्मा में डिसॉल्व होकर ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, ये पढ़ा आप लोगों ने। नाउ अब एक एक करके हम लोग ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले हम किसका ट्रांसपोर्टेशन पढ़ लेते हैं, अभी हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन। देखिए क्या होता है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन। देखिए आप लोगों ने 97% आरबीसी के हीमोग्लोबिन से बाइंड होकर और 3% डिसॉल्व स्टेट में, ठीक है। नाउ हीमोग्लोबिन एक रेड कलर का पिगमेंट होता है जिसमें आयरन होता है, ये हमको पता है, ठीक। हीमोग्लोबिन जो होता है वो ऑक्सीजन के साइड, ऑक्सीजन से बाइंड कर लेता है।
ऑक्सीजन से बाइंड कर लेता है इन द रिवर्सिबल मैनर। मतलब आपके शरीर में जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगेगी तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ने लगेगा, ये चीज याद रखना। मेरी बात फिर से सुनो, आपके शरीर में जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगेगी तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ने लगेगा, ये चीज याद रखना, ठीक है। क्यों छोड़ने लगेगा, क्यों छोड़ने लगेगा? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की बाइंडिंग एफिशिएंसी हीमोग्लोबिन से ज्यादा है, ऑक्सीजन की नहीं है। तो ऑक्सीजन छोड़ देगा वो और हीमोग्लोबिन जाकर कार्बन डाइऑक्साइड से बाइंड होने लगेगा। This is called as dissociation of oxygen, ठीक है। नाउ जब ऑक्सीजन के साथ बाइंड करते हो आप हीमोग्लोबिन को, it is called as oxy haemoglobin, ठीक है। एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल मैक्सिमम चार ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर सकता है, ठीक है। Now binding of oxygen of haemoglobin, binding of oxygen with haemoglobin is dependent on the pressure of oxygen. अगर ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा होगा तो हीमोग्लोबिन ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन से बाइंड करेगा, नहीं होगा है ही नहीं ऑक्सीजन तो कैसे बाइंड करेंगे, ठीक है। Now partial pressure of CO2, hydrogen ion and the temperature are other factor which can interfere with this binding. It means to say that कि जब आपके कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ने लगता है, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि binding efficiency of the oxygen with hemoglobin is totally dependent on these three types of factor. If the CO2 is increases, so the binding efficiency of the hemoglobin with the carbon dioxide is, is more as compared to O2. So oxygen जो है छोड़ने लगेगा और वो CO2 से बाइंड होगा। हाइड्रोजन आयन जो है बढ़ेगा, मतलब पीएच घटने लगेगा तो भी ऑक्सीजन छोड़ने लगेगा। टेम्परेचर बढ़ो, बढ़ाओगे तो भी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ेगा। It is called as dissociation of oxygen, ठीक है। Now a sigmoid curve is obtained when the percentage of saturation of hemoglobin with oxygen plotted against the PO2, ठीक है। मतलब एक ग्राफ हम लोग अभी देखने वाले हैं जो कि प्लॉट किया गया है amount of oxyhaemoglobin with the pressure of oxyhaemoglobin. अब आप ये याद रखना कि जैसे जैसे आप पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता जाएगा। ऑक्सी हीमोग्लोबिन मतलब ऑक्सीजन प्लस हीमोग्लोबिन, ठीक है। It is very very important, ठीक है। नाउ यहाँ पर एक लाइन थी जो मैंने पढ़ी नहीं। Okay, this curve is called as oxygen dissociation curve. Let me highlight this. Okay, इस कर्व को हम लोग ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व कहते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसे हम ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व कहते हैं, ठीक है। नाउ इस कर्व से हम अपने बॉडी में CO2 का इफेक्ट, H प्लस का इफेक्ट और टेम्परेचर का इफेक्ट पढ़ सकते हैं। देखिए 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 देखिए, गौर से देखिए। अब हम देखेंगे the oxygen dissociation curve. NCERT में इसको डिसोसिएशन कर्व दिया गया है, बट ये एसोसिएशन कर्व भी है। इस कर्व से हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारी बॉडी में कितना परसेंटेज ऑक्सीजन कितने परसेंट हीमोग्लोबिन से बाइंड हो गया है। अच्छा, एक चीज याद रखना, देखो <coughs> देखो जब हम इस पार्ट की बात कर रहे हैं, देखो एक चीज़ हाँ, मैं यहाँ पे बताती हूँ, मैं ये बोल रही हूँ, अगर मैं ये सेंटेंस मैंने आपको बोला कि आपके हीमोग्लोबिन का जब आप यहाँ पर देखिए, एक्चुअली कहीं पर जगह ही नहीं है, इतने बुक आपकी बड़ी है, क्या करूँ मैं। तो मैंने आपको बोला कि जब आप अपने ब्लड में ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देते हैं तो आपका जो हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन के साथ बाइंड करने लगता है, ठीक है। तो मैं एक ग्राफ ड्रॉ कर रही हूँ, तो आधे से अधिक लोग सोचेंगे कि ठीक है मैडम आपने यहाँ पर ले लिया है, यहाँ पर ले लीजिए, ले लीजिए मतलब ऑक्सीजन का अमाउंट, ठीक है। इस ग्राफ में हम लोगों ने क्या ले लिया, ऑक्सीजन का अमाउंट ले लिया, ठीक है, ओके। और यहाँ पर हमने क्या ले लिया, हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की बाइंडिंग ले ली। समझ में आई बात? तो लोग ये सोच रहे हैं कि भैया जैसे जैसे आप ऑक्सीजन बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे हीमोग्लोबिन की मात्रा भी जो है ऑक्सीजन से बाइंड होती जाएगी। तो कायदे से लोग ये सोचते हैं कि हमको स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलेगा, पर ऐसा नहीं है। समझ में आई बात? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बेटा, क्योंकि आ, <clears throat> कुछ समय तक जो है ऑक्सीजन जो होता है वो हीमोग्लोबिन से धीरे धीरे बाइंड करता है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन अगर आप देखेंगे तो हीमोग्लोबिन के पास ऐसे एक हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल के पास ऐसे चार पैकेट होते हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे ऑक्सीजन पड़े हुए हैं, ठीक है। एक हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर सकता है। अब ये हीमोग्लोबिन एक गाना गाता है जिसका नाम होता है, हालांकि ये सब कुछ मैं पढ़ा चुकी हूँ, हाँ, ठीक है। ये एक गाना गाता है और गाना गाता है आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा, ठीक, आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा, ठीक है। अब ये हीमोग्लोबिन अभी खाली है। अब ये जो है एक लड़की आई और वो इस जगह पर बैठ गई, ठीक है। अब गाड़ी का जो ड्राइवर है उसको ये लगा, which is the haemoglobin, haemoglobin का ड्राइ हीमोग्लोबिन एक गाड़ी है, मतलब हीमोग्लोबिन को ड्राइवर भी मान सकते हो। ड्राइवर जो है वो एक ऐसा व्हीकल चला रहा है, जैसी एक लड़की आके बैठी उसको बड़ा मजा आया, अरे वाह मेरी गाड़ी में लड़की बैठ गई, चलो कोई बात नहीं। फिर उसने जो है तेज से गाना गाया, आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा। तो फिर जो है सट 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 दो लड़कियां आके बैठ गई, ठीक है। अब जो है तीन लड़कियां बैठ गई, ओके। अब हंड्रेड परसेंट मतलब अगर उसकी गाड़ी में चार जगह है तो चार को अगर हम हंड्रेड परसेंट अगर हमने बोला चार पैकेट जो है, चार जो जगह है वो हंड्रेड परसेंट है, तो एक जगह कितने परसेंटेज हुई भैया, एक जगह हुई ट्वेंटी फाइव परसेंट की, दूसरी जगह कितने परसेंट की हो गई वो भी ट्वेंटी फाइव, दोनों हो गए फिफ्टी, और चारों जगह कितने की हो गई हंड्रेड परसेंट की। मतलब ये कि अगर हीमोग्लोबिन से एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, एक हीमोग्लोबिन से एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बाइंड हो रहा है तो सैचुरेशन 25% है एक हीमोग्लोबिन का, और अगर एक हीमोग्लोबिन से दो ऑक्सीजन बाइंड हो रहे हैं तो अब सैचुरेशन 50% हो गया है, ठीक है। सैचुरेशन जब स्टार्ट होता है तो वो बहुत स्लो होता है, ठीक है, बहुत धीरे होता है। जब ड्राइवर को ये समझ में आता है अरे वाह ये लड़की तो बड़ी सुंदर है, तब वो जल्दी जल्दी सैचुरेट होने लगता है। इसलिए हमें स्ट्रेट लाइन ग्राफ नहीं मिलता, एक समय पे पहले थोड़ा थोड़ा कम मिलता है, उसके बाद फिर जल्दी जल्दी उठने लगता है ग्राफ। देखिएगा ग्राफ क्या है, आ जाइए।
देखिए अब ये जो ग्राफ है यहाँ पर अभी ग्राफ क्या धीरे धीरे है, पर अचानक से बहुत ज्यादा जब ऑक्सीजन आई तो फटाफट हीमोग्लोबिन जो है वो बाइंड होना शुरू हो गया, इसलिए जो ग्राफ होता है वो सिग्मोइड ग्राफ होता है। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व का जो ग्राफ होता है वो हम किसके बीच में प्लॉट करते हैं बेटा? वो ग्राफ हम प्लॉट करते हैं the partial pressure of oxygen. What is the partial pressure? ये मैंने बताया भी है। Partial pressure is the pressure of individual gas into the mixture of gas, ठीक है। So what is the partial pressure of gas of the particular gas into the mixture of gas, ठीक है। सो यहाँ है partial pressure of gas of the, uh, partial pressure of the oxygen, मतलब ऑक्सीजन का अमाउंट भी कह सकते हो। और ये जो एक्सिस है यहाँ पर है saturation of haemoglobin with the oxygen, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, आपका हीमोग्लोबिन कब 100% सैचुरेट होता है? आपका हीमोग्लोबिन आपके लंग्स के लेवल पर 100% सैचुरेट होता है। ये जो 100% आपको सैचुरेशन दिख रहा है ये कौन से लेवल पे होता है? ये लंग्स के लेवल पर होता है, ठीक है। वैसे भी सैचुरेशन कभी 100% नहीं होता, मैक्सिमम सैचुरेशन 97 टू 98% होता है। फिर भी अगर हम उसे 100% माने तो 100% हीमोग्लोबिन, 100%, अ, जो है जितना भी हीमोग्लोबिन है वो सब ऑक्सीजन से कहाँ पर बाइंड कर सकता है? लंग्स के पास ही बाइंड कर सकता है। क्यों ऐसा हो सकता है? क्योंकि लंग्स के पास सबसे ज्यादा ऑक्सीजन होती है और वो अपनी ऑक्सीजन दनादन हीमोग्लोबिन को देता है और दनादन हीमोग्लोबिन उससे बाइंड करता जाता है। एक बार, एक बार जैसे कि अब आप लंग्स का ब्लड जो है अब आप उसको किसको दोगे? हार्ट को, और हार्ट उसे किसको देगा? टिश्यू को। तो जैसे जैसे आप ब्लड टिश्यू से होकर गुजारते जाएँगे वैसे वैसे हीमोग्लोबिन जो है, हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को छोड़ता जाएगा और किसको देता जाएगा? हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को छोड़ता जाएगा और किसको देता जाएगा? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ता जाएगा और ऑक्सीजन कहाँ की ओर चला जाएगा? ऑक्सीजन टिश्यूज की ओर जाता जाएगा, जिससे हीमोग्लोबिन का जो सैचुरेशन है ऑक्सीजन के साथ वो घटता जाएगा। तो जब ग्राफ घट रहा है मतलब ये पूरा एरिया किसके लिए हम डिनोट कर रहे हैं? ये पूरा एरिया हम टिश्यूज के लिए डिनोट कर रहे हैं और ये वाला एरिया हम लंग्स के लिए डिनोट कर रहे हैं। तो जब आप ग्राफ में सबसे पीक पर हैं, अगर आपका हीमोग्लोबिन 97% या 100% सैचुरेटेड है, मतलब you are the blood is present at the area of lungs. But if the saturation is 40%, if the saturation is 50%, it means to say that the blood is at the level of tissues. ठीक है, नाउ ग्राफ में अगर आप देखें तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि आपका जो 1 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है वो करीब, अ, 20 एम एल ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कर सकता है। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। नाउ अब, अ, देखिए, हम्म, यहाँ पर देखते हैं, चलो आ जाओ देखोगे। हाँ, तो यहाँ पर देखो पार्शियल प्रेशर ऑफ क्या है, ऑक्सीजन, ठीक। अब मैं ग्राफ समझा रही हूँ, बिल्कुल यहाँ पर नजरें गाड़ लो। अभी यहाँ पे 20 mm H G pressure, 40 mm H G pressure, 60 mm H G pressure, 80 mm H G pressure और 100 mm H G pressure. यहाँ पर पर्स, कितना परसेंट सैचुरेशन है, 20% हीमोग्लोबिन जुड़ गया ऑक्सीजन से, यहाँ 40% जुड़ गया, 60%, यहाँ पे 100%। नाउ अब यहाँ पर ध्यान से देखो, एट द 27 mm H G pressure, red colour से लिख देती हूं मैं तो आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी चीजें। एट द 27, ठीक है, 20 और 40 के बीच में ही आएगा 27। At the 27 mm H G pressure 50% hemoglobin is saturated, ठीक है। At the 27 mm Hg pressure of oxygen 50% oxygen get combined with the hemoglobin, ठीक है। अगर आपका दी हुई मिक्सचर ऑफ गैस में ऑक्सीजन का प्रेशर 27 है तो 50% हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से जुड़ चुका है। इस रेंज को आप कहते हैं, यहाँ पर 50 होगा सैचुरेशन 50%, इसे आप कहते हैं P50। क्या कहते हैं बच्चों? P50। आई बात समझ में? P50 है तो कितना ml ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो रहा है अभी? 50% हीमोग्लोबिन अगर सैचुरेट हो गया है ऑक्सीजन से तो आप कितना ml ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं बोलेंगे? आप 10 ml ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान समझिए, एट द 40 mm, इसको थोड़ा सा मैं साइड में बना देती हूँ ताकि और ज़्यादा क्लियर हो, यहाँ पर थोड़ा सा साइड में, ठीक, ये बना लेते हैं यहाँ पर 27, यही सही रहेगा। अब ध्यान से देखो, at the 40 mm Hg pressure, at the 40 mm Hg pressure 75% hemoglobin is saturated with the oxygen. इसका मतलब ये कि अब तुम कितना ml ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, 15 ml। At the 100 mm Hg pressure, यहाँ पर at the 100 mm Hg pressure you can satisfy hundred, uh, 100% of hemoglobin with oxygen. अब यहाँ पर कितना ml तुम ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, 20 ml।
समझ में आई बात? ये बात आपको समझ में आई? इसका मतलब ये है कि जब आपके पास दी हुई मिक्सचर, मतलब आपका 100 एम एम एच जी प्रेशर पे, किसके प्रेशर पे? ऑक्सीजन पे, आप पूरा पूरा हीमोग्लोबिन बाइंड कर लेते हो ऑक्सीजन से। पर ये कब होता है? लंग्स के पास। जैसे जैसे आप प्रेशर गिराते जाओगे ना ऑक्सीजन का, वैसे वैसे हीमोग्लोबिन भी ऑक्सीजन को छोड़ता जाएगा। This is called as dissociation of oxygen. तो जब लंग्स से ब्लड को आप टिश्यू की ओर ले जाते हैं तो हमेशा हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ता जाता है, क्योंकि टिश्यू हीमोग्लोबिन को बदले में CO2 देता है और हीमोग्लोबिन की बाइंडिंग एफिशिएंसी कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ज़्यादा होती है, इसलिए वो अपनी गाड़ी में से एक लड़की को उठाकर दूसरी नई टाइप की लड़की को बैठाना पसंद करेगा। समझ गए? तो ये याद रखना कि ये है लेव, जब 100% कब सैचुरेशन होता है लंग्स पर, पर जैसे जैसे आप टिश्यूज की ओर आते जाते हैं वैसे वैसे आपका सैचुरेशन भी गिरता जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन का प्रेशर भी गिर रहा है। तो ऑक्सीजन का प्रेशर गिर रहा है इसलिए भी डिसोसिएशन हो रहा है, और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर बढ़ रहा है ब्लड में इसलिए भी डिसोसिएशन हो रहा है। ठीक है, डन, ओके। तो हर 100 एम एल जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसमें करीब 20 एम एल, अ, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होती है, पर वो ट्रांसफर कितना करती है? सिर्फ और सिर्फ 5 एम एल। समझ में आई बात? ये याद रखना तुम लोग, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, देखिएगा तो ये जो हम लोगों ने कर्व खींचा है ये किसके किसके बीच में खींचा है हम लोगों ने? ये खींचा है हम लोगों ने दो चीजों के बीच में, the percentage of saturation of oxygen with the haemoglobin and the partial pressure of oxygen, ठीक है। नाउ इन द एल्वियोलाई, अच्छा यही चीज मैं बता रही थी, देखिए in the alveoli where the oxygen is very high and the CO2 is very low, H plus concentration is very low, temperature is very low, तो इन फैक्टर्स की वजह से लंग्स के पास ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से बाइंड कर सकता है, और ये कंडीशन हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन को बाइंड करने की सबसे फेवरेबल कंडीशन होती है। समझ में आई बात? कोई दिक्कत परेशानी ना? पर जैसे जैसे आप टिश्यूज की ओर बढ़ते जाते हैं, अपना यहाँ पर क्या है, ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो गया ना, यहाँ पर ब्लड कैसा हो गया है, ऑक्सीजनेटेड। ये कौन सा एरिया है, लंग्स का। अब ब्लड कहाँ की ओर जाएगा बेटा, टिश्यूज की ओर जाएगा। जैसे जैसे टिश्यूज की ओर जाता जाएगा ऑक्सीजन देता जाएगा टिश्यूज को, तो इसकी वजह से ऑक्सीजन का प्रेशर भी गिरेगा और सैचुरेशन भी गिरेगा, इसीलिए कर्व ऐसा हो गया, ठीक है। नाउ अब क्या देख रहे हैं हम लोग, पर हम ये जानते हैं कि टिश्यू में ऑक्सीजन का प्रेशर भी कम होता है, इसीलिए तो हम उसको ऑक्सीजन दे रहे हैं। CO2 का प्रेशर ज़्यादा होता है, ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन H प्लस का ज़्यादा होता है और टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है। इन, इस कंडीशन की वजह से हम लोग टिश्यूज़ को हीमोग्लोबिन से, अ, ऑक्सीजन को निकालकर टिश्यूज़ को दे देते हैं, और टिश्यूज़ क्या दे देता है ब्लड को बदले में, कार्बन डाइऑक्साइड, और सारा हीमोग्लोबिन जो है वो जाकर कहाँ बाइंड हो जाता है, आपका कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, ठीक है। This is called as dissociation of oxy haemoglobin, ठीक है।
तो अगर आपका कर्व, ध्यान से समझिए, अगर आपका कर्व ना ऐसा है, ठीक है, अगर आपका कर्व ऐसा है, इन तीनों के मतलब बताती हूं मैं अब आपको। देखिए अगर आपका कर्व ज्यादा लेफ्ट साइड की है ओर है, देखिए ये जो कर्व है ये राइट साइड होता है, ठीक है, and this curve is more left, this curve is जो है सबसे ज्यादा लेफ्ट। अगर आपका कर्व ज्यादा राइट साइड की ओर है, ध्यान से समझो, अगर आपका कर्व जल्दी से राइट साइड की ओर गिर गया, इसका मतलब ये कि उस जगह पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर अच्छा से नहीं था, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन से सैचुरेशन नहीं हो पाया और कर्व आपका गिर गया। पर अगर आपके पास ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता जा रहा है तो हीमोग्लोबिन भी उससे जुड़ता जाएगा। यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया तो हीमोग्लोबिन भी जो है जुड़ना बंद हो गया। यहाँ पर देखिए और है, बढ़ता जा रहा है ऑक्सीजन, हीमोग्लोबिन जुड़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है ऑक्सीजन, हीमोग्लोबिन जुड़ता जा रहा है। तो कर्व आपका जितना ज्यादा लेफ्ट साइड की ओर होगा, ऐसा खड़ा रहेगा, उतना ज्यादा हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करेगा। यहाँ पर हमारे पास ऑक्सीजन थी, यहाँ पर ऑक्सीजन थी, पर अचानक से ऑक्सीजन गिरने लगी तो आपका जो ऑक्सीजन है वो हीमोग्लोबिन को छोड़ने लगा, ठीक है। This is called as dissociation. So if the curve is in the right side तो गड़बड़ काम है, क्योंकि H प्लस बढ़ गया है, हो सकता है टेम्परेचर बढ़ गया, हो सकता है कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गया, और लेफ्ट साइड में है मतलब फेवरेबल कंडीशन है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट थिंग आप देखिए, ये कंडीशन हमें क्लियरली इंडिकेट करती है कि O2 gets bound to the hemoglobin in the lung surface and get dissociated in the tissue। बिल्कुल सही बात है, ये हम करीब आधे घंटे से ही पढ़ रहे हैं। हमने ये सीखा कि ये कर्व एसोसिएशन एंड डिसोसिएशन क्यों कर्व कहला रहा है। हमने ये सीखा कि लंग्स के पास सबसे ज्यादा ऑक्सीजन होती है, इसलिए जितना भी हीमोग्लोबिन है वो लंग्स के पास सबसे ज्यादा बाइंड हो सकता है। पर टिश्यूज के पास जो है, आपने देखा कि टिश्यूज में ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम है, इसलिए हीमोग्लोबिन को अपना ऑक्सीजन निकालकर टिश्यूज को देना पड़ेगा। इसलिए at the level of tissues हमेशा हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ता है और लंग्स पे जुड़ता है, ठीक है। नाउ अब at the every 100 ml of oxygenated blood can deliver 5 ml of oxygen to the tissues, ठीक है। ट्रांसपोर्ट वो 20 ml कर रहा है, पर टिश्यूज को कितना परसेंट दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ 5%, ठीक है। ओके, नाउ ये हो गया। So this is the transportation of oxygen. बाकी सारी कहानी मैंने आपको बता दी। देखिए <clears throat> कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन ना लिटिल बिट थोड़ा थोड़ा कुंचम कुंचम अलग है, ठीक है। आपने ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व पढ़ा। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व जो होता है, कौन कौन से फैक्टर उसे आ, जो है राइट साइड में गिराते हैं। यहाँ पर हम लोग बोहर्स इफेक्ट भी पढ़ेंगे। What do you mean by Bohr's effect? Bohr's effect is the effect of carbon dioxide on the oxyhemoglobin. If the concentration of oxy, uh, if the concentration of tissues.
uh, concentration of carbon dioxide in the tissues is very much increases, then what will do? Hemoglobin अपने आप ही ऑक्सीजन को छोड़कर टिश्यूज को देने लगेगा और टिश्यूज से क्या लेने लगेगा? Carbon dioxide. This is called as Bohr's effect. It is the effect of carbon dioxide on to the oxyhemoglobin. If the concentration of carbon dioxide into the tissues, uh, getting increases, then what will happen? Then the hemoglobin dissociate the oxygen and deliver to the tissues, and it will trap the carbon dioxide from the tissues. ठीक है, so this is called as Bohr effect and your curve going to shift into the right direction. अगर O2 बढ़ जाता और हीमोग्लोबिन जुड़ता तो आपका कर्व लेफ्ट साइड की ओर होता है। ठीक है, ये याद रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, neet exam में आ सकता है। आप मेरे पहले वाले लेक्चर्स देखोगे तो आपको कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा। ठीक है, नाउ कार्बन डाइऑक्साइड का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है बच्चों, वो हमेशा कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन हमेशा कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में होता है। जैसे ऑक्सीजन बाइंड करता है आपके हीमोग्लोबिन से, so it will make the oxy haemoglobin. वैसे ही हीमोग्लोबिन का अमाइन पार्ट जो होता है, ग्लोबिन हीमोग्लोबिन में अमाइन पार्ट होता है, अमाइन पार्ट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जुड़ जाता है and it will make carbox carbamino haemoglobin. ठीक है, सो कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन परसेंटेज अगर हम लोग देखें बच्चों, तो करीब 25% जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो हीमोग्लोबिन के अमाइन ग्रुप से जुड़कर ट्रांसपोर्ट होती है, जबकि 97% ऑक्सीजन जो होती है वो हीमोग्लोबिन से ही जुड़कर ट्रांसपोर्ट होती है। मात्र 3% ऑक्सीजन सिर्फ डिसॉल्व स्टेट में ट्रांसफर होती है। Done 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 done. But carbon dioxide की कहानी अलग है। 25% जो होती है वो हीमोग्लोबिन के एमाइन ग्रुप से जाके बाइंड होती है और उससे ट्रांसपोर्ट होती है 70%। ठीक है, ध्यान से, पहला कार्बामाइनो का हीम, पहले मैं इसके अकॉर्डिंग चलती हूँ क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग तो मैंने सारा पढ़ाई दिया है। चलो, this binding is related to the partial pressure of CO2 and O2. Major factor which could be affect this binding. ठीक है, जब आप देखो जिस तरीके से हीमोग्लोबिन जब ऑक्सीजन से बाइंड करता है तो उसे कौन अफेक्ट करता है? Carbon dioxide. वैसे ही जब कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जुड़ेगा तो उसे कौन अफेक्ट करेगा? ऑक्सीजन। ठीक है, now when the CO2, PCO2 is very high and O2 is low in the tissues, more binding of carbon dioxide occurs, whereas when the CO2 is very low and O2 is very high, as in the alveoli, the dissociation of CO2 from the carbaminohemoglobin takes place. बिल्कुल सही बात बोली है इसने, बिल्कुल सही बात बोली है बेटा। क्या बोल रहा है ये? ये ये बोल रहा है कि जब टिश्यूज में कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन टिश्यूज में जब कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन लो होता है और आपके ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, तब कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसका डिसोसिएशन होने लगता है। ये कहाँ पर होता है? लंग्स के पास होता है। देखिए क्या होता है, लंग्स के पास O2 ज़्यादा है, उस समय पर ब्लड जो है या उसके आसपास के जो टिश्यूज़ है उनके पास CO2 कम है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, हम लोग करेंगे ये कि ऑक्सीजन को दे देंगे किसको, दैट, uh, टिश्यूज़ को, और टिश्यूज से क्या ले लेंगे, carbon dioxide. Same condition with the, same condition exchange वैसा ही होगा कि अगर आपके टिश्यूज के पास कार्बन डाइऑक्साइड इतना इतना है और ब्लड के पास ऑक्सीजन इतना है, तो भैया सीधी बात है ना, जो जिसके पास ज्यादा है उसको दे दो। तो जो इतना ऑक्सीजन है वो थोड़ा ब्लड निकाल के इसको दे देगा टिश्यूज को, और इतना जो टिश्यूज के पास कार्बन डाइऑक्साइड है, टिश्यूज कार्बन डाइऑक्साइड निकाल के किसको दे देंगी, ब्लड को। ब्लड कहाँ आ गया, अब बोलेंगे ब्लड कहाँ आ गया, ब्लड आ गया आपके लंग्स के पास। अब ब्लड के पास कार्बन डाइऑक्साइड कितना, इतना, लंग्स के पास क्या है, इतना ऑक्सीजन। तो लंग्स ऑक्सीजन को किसको दे देगा, ब्लड को, और ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड किसको दे देगा, लंग्स को। ठीक है, ओके। नाउ अब ध्यान से देखो, देखिए, हाँ कहाँ पर थे अपन लोग, कहाँ पर थे, कहाँ पर थे, कहाँ पर थे, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। नाउ ये बोल रहा है when the PCO2 is low and PO2 is high at the alveoli, जब एल्वियोलाई के लेवल पर, एल्वियोलाई में CO2 कम है और O2 ज्यादा है, तो क्या होगा बताइए, डिसोसिएशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो होगा क्या मुझे बताओ, तो ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड जो हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड होकर आया वो टूटने लगेगा, वो लंग्स के पास चले जाएगा, बदले में लंग्स से ऑक्सीजन ले लेगा। ठीक है। Now RBC contain very high concentration of enzyme called as carbonic anhydrase. ठीक है, देखिएगा आरबीसी के पास एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज। बहुत ही अनस्टेबल एंजाइम है, बहुत ही कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है, पर इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही माइन्यूट क्वांटिटी में है। ये थोड़ा बहुत प्लाज्मा में भी होता है, पर ये जो एंजाइम है ये दोनों डायरेक्शन में काम कर सकता है। देखेंगे कैसे, देखिए हालांकि मैंने इसका पूरा आपको डायग्राम बता के भी समझाया था, पर I don't know कि आपको आता है कि नहीं आता है। देखिए यहाँ पर मैं आपको समझा देती हूँ, मेरे पास कोई ब्लैंक स्लाइड तो नहीं है, पर लेट मी ड्रॉ दिस। ठीक है, लेट मी ड्रॉ दिस, या इस पे एक ब्लैंक स्लाइड ऐड। तो ये हो गई अपनी स्लाइड ऐड बेटा। अब अपन लोग चलो क्या पढ़ लेते हैं, अपन लोग पढ़ लेते हैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। मैं इसके लिए आपको एक छोटा सा डायग्राम बनाना चाहती हूँ जो कि मैंने करीब 1500 बार पहले भी पढ़ाया है, पर क्योंकि तुम आज आए हो तो बात चली है, और बात चली है तो दूर तक लग जाएगी। ठीक है, ये देखो मैं क्या बना रही हूँ, शायद आधे लोगों को अंदाज लग गया होगा जो भी रेस्पिरेशन का वीडियो देखे होंगे।
देखो सपोज दैट, सपोज करना है ये हमें, ठीक है। तो ये क्या है अपनी सपोज दैट आरबीसीज, ठीक है, ये क्या है अपनी आरबीसीज, ठीक है। और यहाँ पर मैं बता लेती हूँ मेरे नन्हे मुन्ने, यहाँ पे बना लेती हूँ ना, यहाँ पे मैं बना लेती हूँ अपने प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से टिश्यूज, ठीक है। यहाँ पे मैं, मैं क्या बना लेती हूँ, टिश्यू, ठीक है, ओके। नाउ अब ध्यान से समझना बच्चू, ठीक है। देखो क्या कहना चाह रही हूँ मैं, ब्लैक कलर से लिखूँ क्या? हाँ ब्लैक से लिखती हूँ, चलो आ जाओ। देखो आपकी आरबीसी के पास ऑलरेडी H2O होता है, ठीक है। अब अभी CO2 जो है वो टिश्यूज के पास भरा पड़ा है, पगला रहा है यहाँ पे बैठे बैठे, CO2 भरा पड़ा है। देन व्हाट विल हैपन, ये जो CO2 है ये कहाँ पर आएगा, ये आएगा आपकी आरबीसी के पास, ठीक है। अब ये जो CO2 है ये जुड़ जाएगा H2O के साथ, कोई दिक्कत नहीं। हाँ मैम समझ गए। अब आपकी आरबीसी के पास एक एंजाइम प्रेजेंट होता है जिसका नाम होता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज। ये जो एंजाइम है ये सिर्फ आरबीसी में प्रेजेंट होता है, वो भी बहुत ही माइन्यूट क्वांटिटी में, और ये बनाता है carbonic acid C two H C O, C, H two C O three, ठीक है। कार्बोनिक एसिड एक बहुत ही अनस्टेबल प्रोडक्ट होता है, भयंकर अनस्टेबल, इतना अनस्टेबल कि ये तुरंत टूट जाता है। जब आप H two C O three को तोड़ते हैं तो बनता है H प्लस और H C O three minus. Now अब आप समझेंगे ब्लड के दो पार्ट होते हैं, एक ब्लड का पार्ट है, यहाँ पे मैं बना रही हूँ, मैं हाईलाइटर यूज कर लेती हूँ, I am not using highlighter. Now blood के दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से पार्ट होते हैं? एक पार्ट होता है ब्लड सेल और दूसरी पार्ट होती है ब्लड प्लाज्मा। ये भी मैंने आपको पढ़ाया है कि एक पार्ट होता है ब्लड सेल, दूसरा पार्ट होता है ब्लड प्लाज्मा, ठीक है। अभी ये जो रिएक्शन तुमने ऊपर वाली पढ़ी, ये किसकी रिएक्शन पढ़ी तुमने? ये रिएक्शन तुमने पढ़ी आपके आरबीसी के अंदर। नाउ अब जो मैं रिएक्शन तुम्हें पढ़ाने जा रही हूँ वो रिएक्शन है ब्लड प्लाज्मा के अंदर। तो जो आपको येलो येलो डर्टी फेलो दिख रहा है ना, ये है प्लाज्मा। क्या है बच्चों ये? प्लाज्मा, ठीक है। अब प्लाज्मा के अंदर बहुत सारे आयंस होते हैं, ऐसे ही प्लाज्मा के अंदर जो है, मैं तुम्हें ब्लैक कलर से लिखूं क्या, ठीक, ओहो हो हो, चलो। वैसे ही प्लाज्मा के अंदर होता है NaCl। क्या होता है? NaCl, ठीक। अब NaCl को जब आप तोड़ते हैं तो Na प्लस और Cl माइनस बनता है, ठीक है, कोई दिक्कत। तो क्या बनता है? Na प्लस और Cl माइनस।
प्लस माइनस, ये याद रखेंगे आप लोग। अब यहां से आपने क्या करना है, यहां से आपने बाइकार्बोनेट आयन को ले आना है और यहां से आपने क्लोराइड आयन को एक्सचेंज करना है, ठीक। जब आप, अच्छा एक चीज और याद रखेंगे, इस पूरी रिएक्शन में आपके पास हीमोग्लोबिन के जो है आरबीसी में हीमोग्लोबिन पड़ा हुआ है तो कोई टेंशन ही नहीं है। अब ये जो फ्री H प्लस आयन आपको दिख रहा है ये जुड़ जाएगा हीमोग्लोबिन के साथ। तो जब आप रिएक्शन लिखेंगे, कौन से कलर से लिखूं, कौन सा कलर पसंद है, आ, आ, ये वाला कलर ले लेते हैं, चलो। तो जब आप H प्लस आयन को हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ेंगे तो बनेगा H डॉट एच बी, ठीक है, डन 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 डन। आपके पास आरबीसी में K प्लस आयन होता है, Cl आपने शिफ्ट किया है ना, Cl आप लेके गए हैं, ये Cl माइनस, ये जो है Cl माइनस के साथ जुड़ जाएगा और बनाएगा KCl। KCl एक बफरिंग एजेंट होता है जो आरबीसी के अंदर पीएच को चेंज नहीं होने देता। नाउ अब आ जाओ इधर, नाउ अब तुमने बाइकार्बोनेट आयन को उधर भेजा है तो अब Na प्लस जुड़ेगा बाइकार्बोनेट आयन के साथ और ये बनाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3। क्या बनाएगा? सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। नाउ देखो, अब ध्यान से समझेंगे, ठीक, ये कहानी खत्म हो गई, अब समझोगे मेरी बात को राजा बेटा मेरे। चलो अब सपोज दैट, सपोज दैट यहाँ पे मैं लंग्स बनाती हूँ, ठीक। सपोज दैट कि ये तुम्हारा लंग्स है, सपोज दैट कि ये तुम्हारा क्या है, लंग्स। मैं इतना लंबा क्यों लिख रही हूँ, ये है हमारा लंग्स। अब तुम इस NaHCO3 को कहां पर लेके आए, लंग्स के पास लेके आए, ठीक है। किसके थ्रू लेके आए, ब्लड के थ्रू लेके आए, लेके आए ब्लड के थ्रू। अब समझना मेरी बात को, पूरी रिएक्शन उल्टी पड़ जाएगी। कैसे उल्टी पड़ जाएगी ध्यान से देखें। मैं प्लाज्मा यहाँ पे मिटा दे रही हूँ, नहीं तो फिर जो है कहानी अच्छे से समझ में नहीं आएगी। अब हम लोग पढ़ रहे हैं at the level of lungs. Now let's start with the level of lungs. Lungs को थोड़ा छोटा बना लेते हैं, लंग्स को थोड़ा सा छोटा बना लेते हैं। अब हम लोग आ गए हैं यहाँ पर लंग्स के पास। This is the lungs, okay. Now इसको आप उलट दीजिए, रिएक्शन देखिए, ये है आपकी आरबीसी, देखिएगा ध्यान से सब लोग, और ये है आपका प्लाज्मा।
ठीक, मैं बार बार इरेजर सिलेक्ट करती हूँ but there are so many problems during the selection of this. Now this is your plasma, ऐसे ही होता है ना प्लाज्मा तो, ठीक। देखो, so this is your plasma, this is your RBC. अब ध्यान से देखना, यहां पर जब तुमने टिश्यू से आरबीसी की ओर रिएक्शन की तो आपके पास क्या पड़ा हुआ है, प्लाज्मा के पास क्या पड़ा हुआ है बताइए। मैं आप सीधे सीधे कोई कलर नहीं चेंज करूंगी, मैं सीधे लिखूंगी। प्लाज्मा के पास पड़ा हुआ है NaHCO3। ये NaHCO3 जो है ये टूटेगा और बनाएगा Na प्लस और HCO3 माइनस, डन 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 डन। अब आपके ये जो HCO3 माइनस है ये आरबीसी के पास आएगा, आर गया, आ गया HCO3 माइनस, ठीक है। अब आपका जो हीमोग्लोबिन है HHB है, ये टूट जाएगा। जब आपका HHB टूटेगा, ध्यान से समझें, जब आपका HHB टूटेगा तो क्या बनेगा, H प्लस और HB, ठीक है। ये H प्लस किसके साथ जुड़ जाएगा, इसके साथ, तो क्या बन जाएगा फिर से H2CO3, क्या बन जाएगा H2CO3, ठीक है, बनेगा H2CO3। नाउ अब H2CO3 बना, कोई दिक्कत परेशानी नाउ। अब यहाँ पर ध्यान से जो देखने वाली रिएक्शन है, अभी मैं इसको मिटा देती हूँ। देखो, तो हम लोगों ने यहाँ से HCO3 माइनस को अंदर लाया, यहाँ से आप RBC से इसको फ्री करिए, ठीक, तो H प्लस को फ्री करिए HHB से, ठीक, आपका H प्लस जो है वो HHB से फ्री हो गया। यहाँ पर आपने HCO3 लिया है जो कि H प्लस के साथ जुड़ गया, इसने बनाया H2O और CO2। CO2 कहाँ जाएगा, लंग्स के पास। CO2 कहाँ जाएगा, लंग्स के पास। और लंग्स से क्या आएगा आरबीसी में, बोलिए, लंग्स से क्या आएगा, लंग्स से आएगा O2। अब ये हीमोग्लोबिन जो है ये फ्री पड़ा हुआ है ना, अब ये O2 के साथ क्या जुड़कर बना लेगा, HbO2, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। ओके, अब आपके पास KCl पड़ा हुआ था तो K प्लस और Cl माइनस को अलग करिए, Cl माइनस को इसको दीजिए जहां से आप लाए थे, Na प्लस के साथ आप Cl जोड़ दीजिए तो बन जाएगा NaCl, ठीक। अब मेरी बात को, ये मेरी पूरी रिएक्शंस है, अब बिल्कुल ध्यान से देखना। ये कहानी है 70% जो आप कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट करते हैं वो इसी फॉर्म में करते हैं, in the form of bicarbonate ion. तो जब आप टिश्यू से, वो लंग्स के लेवल पर है ये टिश्यू के लेवल पे है, जब आप टिश्यू से कार्बन डाइऑक्साइड देते हो किसको, किसको देते हो, आरबीसीज को, तो आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो पानी के साथ जुड़ जाता है और बनाता है कार्बोनिक एसिड। कार्बोनिक एसिड एक अनस्टेबल प्रोडक्ट होता है जो कि H प्लस और HCO3 माइनस में टूट जाता है। HCO3 माइनस निकलकर प्लाज्मा में आता है, जो NaCl के टूटे हुए Na प्लस से जुड़ जाता है और बनाता है NaHCO3, ठीक है। नाउ उसके बाद आपके पास H प्लस जो है वो फ्री घूम रहा है आरबीसी में, तो ही आरबीसी के पास हीमोग्लोबिन होता है, उसके साथ जोड़ दीजिए HHB को, और Cl जो अंदर ले गए हैं वो K प्लस के साथ जोड़ दीजिए, जिसे आप KCl कहते हैं, जो कि एक बफरिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा। अब इस पूरे ब्लड को जो ये फॉर्म्स है, NaHCO3 का फॉर्म है, और ये आरबीसी जो जिसके अंदर ये रिएक्शंस हो गई, इसको लेकर जाइए अब ब्लड लंग्स के पास। जब आप लंग्स के पास इन इस आरबीसी को और ये NaHCO3 को लेके जाएंगे प्लाज्मा के थ्रू, तो वहां पर NaHCO3 तुरंत टूटेगा, NaHCO3 तुरंत टूटेगा Na प्लस और HCO3 माइनस के। जैसे ही HCO3 माइनस H NaHCO3 टूटा, वैसे ही अंदर HHB टूटेगा। HHB ने H प्लस को अलग कर दिया। अब आपके पास फ्री H प्लस आयन है आरबीसी के अंदर, यहाँ से HCO3 माइनस भी आ गया, तो फिर से क्या बन गया H2CO3 कार्बोनिक एसिड। ये एक अनस्टेबल प्रोडक्ट होता है, फिर से किस में टूट जाएगा H2 और CO2 में। CO2 को आप किसको दे दो, लंग्स को। बदले में आप लंग्स से क्या ले लो, ऑक्सीजन। हीमोग्लोबिन फ्री घूम ही रहा था तो उसके साथ ऑक्सीजन को जोड़ दो, ठीक है। तो कुल मिला के लेवल ऑफ टिश्यूज पे ये वाली रिएक्शन, जब आप उसको लंग्स पूरा यही फॉर्म में आरबीसीज और आप प्लाज्मा के इसी रूप को, प्लाज्मा में NaHCO3 है, इस रूप को जब आप लेकर जाएंगे लंग्स के पास, तो पूरी रिएक्शन उल्टी हो जाएगी। जब आपने क्लोराइड को अंदर बाहर किया तो इसे कहते हैं हम क्लोराइड शिफ्ट। क्या कहते हैं बच्चों, क्लोराइड शिफ्ट। इस पूरी कहानी का नाम है हैमबर्गर इफेक्ट। हैमबर्गर इफेक्ट, क्योंकि हैमबर्गर नाम के एक साइंटिस्ट ने दिया था। ये चीज आपको समझ में आई, कोई दिक्कत परेशानी? इसका एक स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हैं। तो ये है at the level of tissues and वो है at the level of lungs. Now अब मैं आपको आपके NCERT के अकॉर्डिंग बता देती हूँ। देखिए पूरा बता दिया मैंने। देखिए टिश्यू के साइड पर कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो CO2 होता है वो आरबीसी के अंदर आ जाता है और बनाता है H2CO3। H2CO3 एक बहुत ही कार्बनिक एसिड, बहुत ही अनस्टेबल प्रोडक्ट होता है, जो कि कार्बोनिक एनहाइड्रेज की प्रेजेंस में H प्लस और CO3 माइनस, HCO3 माइनस और H प्लस में टूट जाता है, ठीक है। नाउ उसके बाद एल्वियोलर साइड पर CO2 जो है वो कम है, ठीक। अब यही रिएक्शन ऑपोजिट डायरेक्शन में होगी, जिसकी वजह से फिर से CO2 और H2O बन जाएगा, और CO2 जो है वो CO2 को हम किस फॉर्म में ट्रैवल करवा रहे हैं, in the form of bicarbonate ion NaHCO3, ठीक है। तो CO2 उसके अंदर ट्रैप्ड है, ठीक है, दबी हुई है अंदर, ओके। उसके बाद at the tissue level, okay, and then transported to the alveoli. वहां पर जाकर आप जो ट्रैपिंग आपने की उसको तोड़ो, CO2 को निकालो और लंग्स को दे दो, ठीक है। At hundred, at every 100 ml of deoxygenated blood delivers only 4 ml of carbon dioxide to the alveoli, ठीक है। 100 ml ब्लड में 4 ml जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ट्रांसपोर्ट होती है कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट होती है थ्रू द ब्लड। नाउ तो 25% किससे है? थ्रू द एमाइन, किससे अटैच होकर हुई? हीमोग्लोबिन के एमाइन ग्रुप से अटैच हुई। 75% किस फॉर्म में हुई? बाइकार्बोनेट फॉर्म में, और जो बची हुई परसेंटेज है वो डिसॉल्व फॉर्म में, ठीक है। तो आपको ये समझ में आए, इसमें कुछ भी लिखा हो जो मैंने बताया वो यूनिवर्सल सत्य है, उसके अलावा उसके बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। तो उसमें दो चीजें याद रखनी, हैमबर्गर इफेक्ट, क्लोराइड शिफ्ट। आपने टिश्यू से जब वो कार्बन डाइऑक्साइड लिया तो क्या किया, जब आप उस आरबीसी को जिसके अंदर आ, आपके पास एचएचबी है, जिसके अंदर आपके पास केसीएल है, उसको लेकर गए, प्लाज्मा जिसके में क्या है NaHCO3, जब आप उसको लंग्स के पास ले तो पूरी रिएक्शन उल्टी हो गई। फिर से H2CO3 बना, आपने H2O और CO2 को अलग कर दिया, CO2 को लंग्स को दे दिया और लंग्स से आपने ऑक्सीजन ले लिया। So this is all about the carbon dioxide का ट्रांसपोर्टेशन। नाउ ये सेकेंड लास्ट चीज है इस चैप्टर की, देखिए क्या है। हर चीज का अपना एक रेगुलेशन होता है। हम लोगों ने बच्चों डाइजेशन का रेगुलेशन पढ़ा, हम लोगों ने हर चीज का रेगुलेशन तो पढ़ा है, कोई टेंशन है क्या? तो इसका मतलब ये कि जब भी हमने कोई चीज रेगुलेट करनी है, ठीक है, हालांकि जो मैंने अभी आपको पूरी कहानी लिख के बताई थी उसकी जरूरत नहीं थी क्योंकि मैं ऑलरेडी बता चुकी थी, पर जो लोग भी, जिन भी बच्चों को इंटरेस्ट है सिर्फ NCERT पढ़ने में, उनके लिए मैंने वो बताया। नाउ जिस प्रकार से डाइजेशन जो होता है वो कंट्रोल होता है through the nerves, through the hormones, through the इससे, थ्रू द उससे, वैसे ही रेस्पिरेशन का भी कंट्रोल होता है। रेस्पिरेशन के लिए हमारे ब्रेन में सेंटर होते हैं जो कि मेडुला और पॉन्स होते हैं। What is the medulla? It is the last part of the hind brain, जो कि हम इस चैप्टर के बाद पढ़ने भी वाले हैं। और what is the pons? It is the part of the hind brain, that is it, ठीक है। तो रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन में आज मैं आपको ये सिखाऊंगी कि किस तरीके से आप पूरे रेस्पिरेशन को रेगुलेट करते हैं, कौन है ऐसा ब्रेन में पार्ट, कौन सी नर्व्स है जो रेगुलेट करती है, ठीक है। एक एक चीज देखेंगे, इस इसी से आएगा क्वेश्चन, आपको कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बस एक चीज याद रखना कि रेस्पिरेशन को ना तीन लोग बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं। कौन कौन होता है वो तीन लोग? पहला वो लोग है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा एच प्लस आयन, तीसरा है टेम्परेचर, ठीक है। Now human being have a significant ability to maintain and moderate the respiratory rhythm to suit the demand of the body tissues. Human being के पास ये एफिशिएंसी होती है, ये पावर होता है, ये शक्ति होती है कि जब उनको ज़्यादा ज़रूरत होगी तो वो ज़्यादा काम करेंगे, जब उनको कम ज़रूरत है तो कम काम करेंगे। तो जब भी हमको, आपने देखा होगा कि पढ़ाते पढ़ाते मैं I am start doing fast respiration, इसका मतलब ये कि my body is right now feeling that I want more oxygen, that इस रीजन से मैं बहुत ज़्यादा सांस लेने लगती हूँ। तो कारण क्या है आपको समझ में आया कि ह्यूमन बीइंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स प्राणी है। ह्यूमन बीइंग जो है वो अपनी बॉडी को कभी भी मॉडरेट करता है, तो कोई टेंशन नहीं है, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा कर सकते हैं अंटिल आपको कोई बीमारी ना हो। Now this is done by the neural system. कैसे होता है ये? तो आपको कैसे पता चलता है कि बॉडी में ऑक्सीजन की कमी है? कैसे हमने जाना? हमने ऐसे जाना कि भैया ऐसा है कि ब्रेन बोलेगा कि भैया ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए है, ब्रेन बोलेगा कि ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए है तो आप तेज सांस लेने लगोगे, ब्रेन बोलेगा कि नहीं चाहिए तो मत लो, ठीक है। So a specialized center present in the medulla oblongata of the brain called as respiratory rhythm center is primarily responsible for its regulation. तो आपके जो मेडुला ऑब्लोंगेटा होता है उसमें एक एरिया होता है जिसका नाम होता है रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, ठीक है। रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर रिदम को कंट्रोल करता है। रेस्पिरेटरी रिदम ये मतलब बोलता है तेज लो धीरे लो तेज लो धीरे लो, ठीक है। एक्चुअली मैंने आपको जब कंट्रोल ऑफ रेस्पिरेशन बताया था तब मैंने आपको बताया था कि there are two groups of neurons present at the area of medulla. एक होता है डॉर्सल ग्रुप ऑफ न्यूरॉन, एक होता है ventral group of neuron. Normally जब आप सांस ले रहे हैं, नॉर्मली जब आप सांस ले रहे हैं तो आपकी बॉडी में कौन से ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स एक्टिव होते हैं बच्चों? तब आपकी बॉडी में डॉर्सल ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स जो कि मेडुला वाले रीजन में प्रेजेंट होते हैं वो एक्टिव होते हैं। सो, पूरे दिन जब आप कोई सांस ले रहे हैं तो आपकी बॉडी में डॉर्सल ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स काम कर रहे हैं, ठीक है। मेडुला ऑब्लोंगेटा में जो वेंट्रल ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स होते हैं ना, ये आ, क्या कहते हैं अपन, क्या कह सकते हैं, इमरजेंसी में, ठीक है, इमरजेंसी में काम करते हैं, वैसे नॉर्मली डॉर्सल ग्रुप, ठीक है। Now another center present in the, तो आपको दो ग्रुप ऑफ न्यूरॉन समझ में आए, डॉर्सल और वेंट्रल। डॉर्सल नॉर्मली काम करता है हमेशा, वेंट्रल इमरजेंसी में। नाउ दूसरा जो सेंटर है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, pons. Pons Varolii is the part of hind brain. There are three parts of the hind brain बच्चों। Number one is the cerebellum, cerebellum, number two is the pons, number three is the that medulla oblongata, ठीक है। फर्स्ट होता है पॉन्स, फिर होता है फिर होता है सेरिबेलम, सेरिबेलम तो यहाँ किनारे होता है, फिर होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा। नाउ ये जो पॉन्स वाला रीजन होता है इसे हम न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहते हैं। It can moderate the function of respiratory rhythm center, ठीक है। Neural signal from this center can reduce the duration of inspiration and thereby alter the respiration rate, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो पॉन्स होता है, ठीक है, आप मेरा वो रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन वाला लेक्चर पढ़ोगे तब आपको समझ में आ जाएगा। तो पॉन्स ने, स्पॉन्स जो होता है वो कभी भी आपको सिग्नल देता है कि कब आपको तेज सांस लेना है, कब आपको धीरे सांस लेना है। आपके जो मेडुला ऑब्लोंगेटा होता है वो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है वो, ठीक है। रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है मतलब वो रिदम कंट्रोल करता है, ठीक है। वो क्या करता है बच्चों, कंट्रोल करता है। क्या कंट्रोल करता है? वो सिग्नल देता है कि आप स्विच ऑफ करो या स्विच ऑन करो। तो पॉन्स जो होता है वो मेडुला ऑब्लोंगेटा को बोलता है कि अब जैसे मान लो कि मैं तेज सांस ले रही हूँ, अब तेज सांस ले रही हूँ तो हमेशा तो तेज सांस लूंगी नहीं, तो पॉन्स बोलेगा कि धीरे करिए इसको। तो जब पॉन्स ने रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर या मेडुला ऑब्लोंगेटा को बोला झट से बंद, तो आपकी जो Breathing होगी वो क्या होगी, ठीक, आप तेज से सांस लेकर तुरंत बंद हो जाएंगे। तो आपका जो फेफड़ा होगा ना वो कभी भी पूरा नहीं भर पाएगा। जबकि जब पॉन्स बोलेगा कि अब इस रिदम सेंटर को, मान लीजिए आप बहुत तेज योगा कर रहे हैं, तो आपको कि कौन बोल रहा है कि योगा करने पे आपको धीरे धीरे सांस लेना? पॉन्स। पॉन्स रिदम सेंटर को बोल रहा है कि आपको स्विच ऑफ धीरे धीरे होना है, आपको धीरे धीरे कम बंद होना है। जब आप धीरे धीरे बंद होंगे तो आदमी जब सांस लेगा तो धीरे धीरे अंदर भरेगा और लंग्स पूरा भर जाएगा। तो जब आप इमरजेंसी में सांस लेते हैं, जैसे मान लीजिए पोल्यूशन है, तो जब आप पोल्यूशन में सांस लेते हैं तो पॉन्स मेडुला को बोलता है जल्दी जल्दी सांस लो, पर आप हमेशा जल्दी जल्दी सांस ले तो सकते नहीं है, तो पॉन्स स्विच ऑफ करता है, बस स्विच ऑफ हो जाओ, अब नॉर्मल सांस लो। तो जो वेंट्रल ग्रुप होता है वो इमरजेंसी में काम करता है, जब आपको तेज सांस लेना है, जब आपको इमरजेंसी में सांस लेना है। फिर उसके बाद पॉन्स बोलता है बंद, तो अगर उसने वेंट्रल ग्रुप को बोला अचानक से बंद, तो क्या होगा, you are doing like this. पर उसने वेंट्रल ग्रुप को धीरे धीरे बोला, धीरे धीरे बंद हो, तो आपका लंग्स पूरा भर सकता है, ठीक है। ऐसे ही वो डॉर्सल ग्रुप्स को भी सिग्नल देता है कि धीरे सांस लो और तेज सांस लो। कुल मिला के ये एक न्यूमोटैक्सिक सेंटर है जो दोनों ग्रुप्स ऑफ न्यूरॉन्स को सिग्नल देता है in the normal condition and in the emergency condition, ठीक है। नाउ अब आपका जो रेगुलेशन होता है, a chemosensitive area is situated adjacent to the rhythm centre, ठीक है। कीमोसेंसिटिव एरिया होता है जो कि रिदम सेंटर के बाजू में होता है। ये कीमोसेंसिटिव एरिया बहुत ज़्यादा क्या सेंसिटिव होता है किसके लिए, CO2 के लिए, हाइड्रोजन आयन के लिए। अगर आपकी बॉडी में CO2 और H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने लगे तो ये कीमोसेंसिटिव एरिया जो कि मेडुला ऑब्लोंगेटा के बाजू में है वो एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है। जैसे ही ये एक्टिवेट होता है ये क्या करता है, आ, देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, these increase these substances can activate this center which turn can signal the rhythm center to make necessary adjustment in the respiratory process by which the substances can be eliminated, ठीक है। तो ये क्या बोलता है, जैसे ही ये आपकी बॉडी में CO2 temperature H plus ion बढ़ेगा, रिदम सेंटर बोलेगा अरे भैया गड़बड़ काम है, वो तुरंत वेंट्रल ग्रुप को एक्टिव करेगा। वेंट्रल ग्रुप इमरजेंसी में काम करते हैं, तुरंत वेंट्रल ग्रुप को एक्टिव करेगा और डॉर्सल ग्रुप को फास्ट करेगा, तो आपका जो दोनों ग्रुप है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और डॉर्सल ग्रुप तो हमेशा काम करते रहते हैं, तो आप जल्दी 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 सांस लेते रहेंगे ताकि आप फटाफट अपने बॉडी में ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा सकें, ताकि ये सब एलिमिनेट हो सके। तो आपके जो रेगुलेशन है रेस्पिरेशन का वो न्यूरॉन से भी कंट्रोल होता है और केमिकल रिसेप्टर से जो कि मेडुला ऑब्लोंगेटा के चारों तरफ प्रेजेंट है उनसे भी होता है। नाउ ध्यान से देखेंगे इधर, चलो रिसेप्टर जो होते हैं वो एओर्टिक आर्च, एओर्टा और कैरोटिड आर्टरी जो कि आपकी मेजर आर्टरीज हैं, ठीक है, can also recognize the changes in CO2 and H plus concentration and send necessary signal to the rhythm center to remedial action. ये जो एओर्टिक आर्च और कैरोटिड आर्टरी हैं इनमें भी रिसेप्टर होते हैं। अब एओर्टिक आर्टरी है पूरे बॉडी को ब्लड पहुंचा रही है, तो वो तो एओर्टा तो जानती ही है कि उसका ज़्यादा है कम। तो ये जो दोनों आर्टरीज हैं ये भी एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म जो है फॉलो करती हैं। इनमें भी रिसेप्टर होते हैं, तो ब्लड में अगर कुछ ऊपर नीचे है तो इनको पता चल जाता है। ये तुरंत जो है सिग्नल किसको देती हैं, आपके मेडुला ऑब्लोंगेटा को, कि जो भी एडजस्ट करना है करो और फटाफट सांस लेना शुरू करो, ठीक है। Now the role of oxygen in the regulation of respiration is respiratory rhythm is quite insignificant. हम कार्बन डाइऑक्साइड की ही बातें हमेशा क्यों करते हैं, हम लोग क्यों नहीं बोलते कि ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड कम हो जाए, क्योंकि उसका रोल जो है इनसिग्निफिकेंट है। Actually binding efficiency carbon dioxide की ज़्यादा होती है, इसलिए हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। Now this is the last thing जो अब आपको इस चैप्टर में पढ़नी है, which is the disorders of respiratory system. Now let's talk about it. क्या होता है ये? सबसे पहला जो डिसऑर्डर है वो है एस्थमा, ठीक है। ओके, नाउ एस्थमा क्या है? देखिए एस्थमा जो है इसमें there are n number of reasons for this asthma, ठीक है बच्चों, बहुत सारे बहुत सारे रीजंस हैं एस्थमा के, मतलब मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर पाऊँ शायद। देखिए बहुत ज़्यादा जो सिगरेट पीता है, ठीक है, आ, अगर आपके बॉडी में इरिटेशन का एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा आप डस्ट में रहते हैं, ऐसी कंडीशन में जो आपके ब्रोंकाइज और ब्रोंकियोल्स होते हैं, ऐसी कंडीशन में जो आपके ब्रोंकाइज और ब्रोंकियोल्स होते हैं वो सूज जाते हैं। कैसे सूज जाते हैं? क्योंकि आप इनहेल कर करके, जैसे जब आप सिगरेट पीते हैं तो नाक का तो कोई रोल ही नहीं है ना, डिफ्यूजन से जो कार्सिनोजेंस हैं, जो टार वगैरह है, वो डायरेक्टली आपके एल्वियोलाइज और ब्रोंकियोल्स में पहुंच जाता है, ये पूरा एरिया ब्लॉक कर देता है, ठीक, जिसकी वजह से गैसियस एक्सचेंज नहीं हो पाता, ठीक है, जिसकी वजह से गैसियस एक्सचेंज नहीं होता। तो आपकी जो एल्वियोलाइज होती है ना, या तो उनमें इन्फ्लामेशन हो, हो जाता है या तो वो कॉन्ट्रैक्ट होकर चिपकने लगती हैं। तो आपको पता है कि आप इन्हेलर लेते हो, लेते हो कि नहीं लेते हो? तो जो आप इन्हेलर ले रहे हो ना, वो किस चीज़ के लिए ले रहे हो? कभी आपने सोचा कि आपने इन्हेलर क्यों लिया? आप इन्हेलर ले रहे हो ताकि जो चीज़ चिपक गई है, जो स्पैज्म हो गया, जो चिपक गया है, उसको आप फैला सको। तो asthma is the breathing difficulty आपको फील होगी, causing wheezing due to the inflammation of bronchi and bronchioles, ठीक है। तो एस्थमा इज द डिजीज जिसमें ब्रोंकाइज और ब्रोंकियोल में इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है। इम्फाइसिमा, देखिए इम्फाइसिमा एक क्रोनिक डिसऑर्डर है, वैसे एस्थमा भी एक क्रोनिक डिसऑर्डर ही है। इम्फाइसिमा में जो एल्वियोलाइज होते हैं वो डैमेज होने लगते हैं, आई बात समझ में? इम्फाइसिमा इज व्हाट, इसमें एल्वियोलाइज जो होते हैं वो उनकी वॉल्स जो होती हैं वो डैमेज होने लगती हैं। अब आप जो भी सांस ले रहे हो बेटा, जो भी तुमने सांस ली, उस सांस को तुम कहाँ भर रहे हो? उस सांस को तुम एल्वियोलाइज में ही भर रहे हो ना। अब तुम्हारे पास, अब तुम्हारे पास you have म-, मतलब तुम कहो कि तीन, साढ़े तीन, तीन करोड़ एल्वियोलाइज हैं तुम्हारे दोनों लंग्स में। अब अगर तुम्हारे, अ, लंग्स की एल्वियोलाइज की वॉल जो है वो अपनी इलास्टिसिटी खो दें, लंग्स की एल्वियोलाइज की वॉल डैमेज होने लगे, तो अगर डैमेज होने लगेंगी तो हवा कहाँ भरोगे, समझ रहे हो? तो हवा कहाँ भरोगे तुम? तो तुम्हारे पास हवा भरने के लिए कोई जगह ही नहीं है। और अगर तुम्हारे पास हवा भरने के लिए कोई जगह नहीं है तो लंग्स का सरफेस एरिया कम हो गया ना। अब तुम कितनी भी तेज सांस लो पर तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं, क्योंकि तुम्हारे पास उतनी एल्वियोलाइज ही नहीं है जो हवा सा-, एल्वियोलाइज के अंदर भर सके, because you don't have healthy alveoli, जिसकी वजह से तुम्हें सफोकेशन होगा, ठीक है। टार करे बहुत बीमार, तो जो लोग भी सिगरेट पीते हैं ना उससे बहुत ज़्यादा टार निकलता है, टार ब्लॉक्स द एल्वियोलाइज, और ये जो टार होता है ये जो ब्लॉक कर देगा तो तुम कितना भी तेज सांस लो, तुम कभी तुम्हारे में वो ऑक्सीजन ब्लड में आ नहीं पाएगी, क्योंकि तुम्हारी एल्वियोलाइज जो कि ऑक्सीजन को ब्लड तक पहुंचाती है वही ब्लॉक है, सीधी बात। तो अगली बार सिगरेट नहीं पीना, ठीक है। नाउ ऑक्यूपेशनल, uh, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, ये क्या होता है? ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर वो डिसऑर्डर होते हैं जो नौकरी पेशा जो लोग होते हैं, जैसे बहुत सारे लोग जो होते हैं वो माइन पे काम करते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो, अ, फैक्ट्रीज में काम करते हैं। तो ये जो डिसऑर्डर्स होते हैं ये कभी भी आपको तुरंत नहीं होते, ये क्रोनिक डिसऑर्डर्स हैं, धीरे धीरे आपको पता चलते हैं। कोल माइंस में जो लोग काम करते हैं इन सब लोगों को ये बीमारियां होती हैं। देखिए, in certain industries specially those involving grinding और स्टोन ब्रेकिंग, ठीक है, जो किसी चीज़ को तोड़ने में, पत्थरों को तोड़ने में, कोयला को तोड़ने में, चूना पत्थर को तोड़ने में, जिससे बहुत ज़्यादा डस्ट निकले, ठीक है, और थोड़े शुरू शुरू में तो आपका डिफेंस सिस्टम आपको इस डस्ट से बचाएगा, पर अगर आप लॉन्ग टर्म ऐसा करोगे तो आपका डिफेंस सिस्टम आपको इससे नहीं बचाएगा, जिसकी वजह से ये जो डस्ट है, ये जो स्टोन के पार्टिकल्स हैं छोटे मोटे जो आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, ये लंग्स में जमते जाएंगे। जब ये जमते जाएंगे तो आपको होगी फाइब्रोसिस, आपका जो लंग है वो सॉलिड होने लगेगा, उसमें फाइबर का डिपोजिशन होने लगेगा और आपका लंग्स डैमेज हो जाएगा। तो जब आप सांस का भरोगे लंग्स सॉलिड होने लगेगा, ठीक है। तो इसलिए जब कभी भी हम लोग काम करें, मतलब जो भी इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, उन्हें प्रॉपरली मास्क लगाना चाहिए, ठीक है। नाउ अब हम सबसे आखिरी में आ गए हैं और पढ़ेंगे समरी। चलो तो अब अपन लोग समरी देख लेते हैं, क्या है समरी बच्चों मेरी। देखो, हालांकि जो NCERT पढ़ा है वो भी समरी ही थी, क्योंकि मैंने पूरा चैप्टर इतने डिटेल में पढ़ाया, इतने डिटेल में पढ़ाया, इतने डिटेल में पढ़ाया कि तुम सोच नहीं सकते इतने डिटेल में पढ़ाया। तो अगर NCERT में किसी को कोई डाउट लगता है, अगर कोई चीज़ आपको इलेबोरेटेड नहीं लगती, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा इलेबोरेट करके नहीं पढ़ाना चाहती, क्योंकि ये जो मैं पढ़ने पढ़ा रही हूँ ये सब मैं स्कूल्स के लिए पढ़ा रही हूँ और NEET के लिए, ताकि आपको रट जाए चीज़ें, ठीक है। तो मैं बहुत इलेबोरेटेड मैनर में आपको एक एक चीज़ घुस के देखना है तो आप मेरे वीडियोस देखो, हर एक टॉपिक का एक इंडिविजुअल वीडियो बना हुआ है। चलो समरी देखते हैं, एक एक लाइन क्या इस पूरे चैप्टर में सीखा तुमने।
Cell utilize oxygen for metabolism to produce energy along with the substances like carbon dioxide which is harmful. हम सेल में ऑक्सीजन लेते हैं ताकि हम न्यूट्रिएंट्स को तोड़ सकें, और न्यूट्रिएंट्स को जब आप तोड़ते हैं तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, उसे हम लिबरेट करते हैं, बाहर निकालते हैं, क्योंकि वो हमारे शरीर के लिए हार्मफुल है। Animals have evolved different mechanism for the transportation of oxygen to the cells and for the removal of carbon dioxide. ठीक है, तो there are different types of mechanism. ठीक है, तो आप लोगों ने, आपने देखा कि आपने CO2 को तीन मेथड से ट्रांसपोर्ट किया, डिसॉल्व फॉर्म में, कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन फॉर्म में एंड बाइकार्बोनेट फॉर्म में। ऑक्सीजन को आपने दो फॉर्म में ट्रांसपोर्ट किया, ऑक्सी हीमोग्लोबिन फॉर्म में और डिसॉल्व फॉर्म में। So there are different types of mechanism जो कि ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, we have well developed respiratory system comprising two lungs associated air passage to perform this function. इस पूरी कहानी को, ठीक है, पूरा आपको गैसियस ट्रांसपोर्ट करने में सबसे ज्यादा हीरो कौन है? कौन है इसका? सुनील शेट्टी। इसका सुनील शेट्टी है लंग्स। सो अगर आपके पास लंग्स नहीं है बेटा तो तुमको कौन देगा कार्बन डाइऑक्साइड? लंग्स को, मैं सुनील शेट्टी हूँ तो मेरे को कार्बन डाइऑक्साइड कौन देगा? सुनील शेट्टी आपको ऑक्सीजन कैसे देगा? तो पूरी कहानी के लिए we have well developed lungs. ठीक है, the first step of respiration is breathing. पहला स्टेप रेस्पिरेशन का क्या है? सांस लो। सांस ही नहीं लोगे तो कैसे आप एयर कैसे अंदर लाओगे? ठीक है, जिसमें एटमॉस्फेरिक एयर को लिया जाता है, जिस प्रोसेस को आप इंस्पिरेशन कहते हैं। बदले में आप सांस छोड़ते हैं, जिस प्रोसेस को आप एक्सपिरेशन कहते हैं। Exchange of O2 and CO2 between the deoxygenated blood and alveoli. Transportation of these gases throughout the body by the blood. ठीक है, इसमें पहली लाइन ये बोल रही है कि O2 का एक्सचेंज एंड CO2 का एक्सचेंज किसके बीच में होता है? ये होता है आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और एल्वियोलाई के बीच में। जब आप सांस लेते हैं तो आप एल्वियोलाई में ऑक्सीजन भर लेते हैं, तो वो ऑक्सीजन आप जो है ब्लड को दे देते हैं, और ब्लड जो है वो अभी डीऑक्सीजनेटेड है तो वो deoxygenated blood carbon dioxide alveoli को दे देता है। Transport these gases throughout the body by blood. Blood को आपने ऑक्सीजन दे दी है और ब्लड का ये काम है, ब्लड की ये ब्लड का ये उसका क्या कह सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करे। ठीक है, उसके बाद जब आप ब्लड में ऑक्सीजन को लेके जाते हैं तो अब आप ऑक्सीजन को टिश्यूज को देते हैं, बदले में टिश्यूज से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। ठीक है, टिश्यूज जो है वो इस ऑक्सीजन को यूटिलाइज करती है और अपने न्यूट्रिएंट को तोड़ती है। नाउ इंस्पिरेशन और expiration are carried out by the creating pressure gradient between the atmosphere and alveoli with the help of specialized muscles, intercostal and diaphragm. हम जब कोई भी चीज सांस लेते हैं तो हम प्रेशर ग्रेडियंट पे डिपेंडेंट हैं। जब आपके partial pressure of oxygen is more into the atmospheric pressure and less into the lungs, partial pressure of uh, carbon dioxide is more into the lungs and less into the atmospheric pressure, then it is created a, it will create a pressure gradient. So we can inhale the air from higher partial pressure to the lower partial pressure of oxygen by the help of intercostal muscles. What is the intercostal muscle? These are the muscle present in between the ribs, and with the help of diaphragm. What is the diaphragm? It is a dome shaped structure present below the lungs. And with the help of sternum, what is the sternum? It is the middle bone of the chati by which the ribs get attached. ठीक है, तो इन सब की हेल्प से हम एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन करते हैं। Volumes of air involved in these activities can be estimated with the help of spirometer and their clinically significance. जो भी वॉल्यूम्स इन्वॉल्व हो रही हैं इस प्रोसेस में, जैसे हमने टाइडल वॉल्यूम पढ़ी, आईआरवी पढ़ी, ईआरवी पढ़ी, ठीक है, बहुत सारी वॉल्यूम्स पढ़ी, एफआरसी पढ़ी, तो बहुत सारी वॉल्यूम्स पढ़ी। इन सारी वॉल्यूम्स को आप स्पायरोमीटर से डिटेक्ट कर सकते हैं। ये जो वॉल्यूम्स आप पढ़ रहे हो इनका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है। टाइडल वॉल्यूम कम है मतलब कुछ तो गड़बड़ होगा, क्योंकि नॉर्मली सांस लेने में आप 500 एम एल सांस ले रहे हो और अगर कुछ गड़बड़ है तो आप कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक। Exchange of O2 and CO2 at the level of alveoli and tissues occur by the diffusion. जो भी एक्सचेंज आप अपनी बॉडी में कर रहे हो वो सिंपल डिफ्यूजन से कर रहे हो। The rate of diffusion is dependent on the partial gradient of O2 and CO2, their solubility as well as thickness of diffusion membrane. जब आप किसी गैस को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है। नंबर वन कि गैस का अमाउंट कितना है, क्योंकि आप ज़्यादा अमाउंट से कम अमाउंट की ओर गैस ट्रांसपोर्ट करते हो। दूसरा, जहां से जहां की ओर आप ट्रांसफर कर रहे हो उनके बीच में मोटाई कितनी है, ठीक है, उस पर भी डिपेंड करता है। और गैस सॉल्युबल कितनी है, क्योंकि जो गैस जितनी ज़्यादा सॉल्युबल होगी वो उतनी ज़्यादा ट्रांसपोर्ट होगी जल्दी से। These factor in our body facilitate the diffusion of O2 from the alveoli to the deoxygenated blood as well as oxygenated blood to the tissue. इसी प्रोसेस से हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स में लाते हैं और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को टिश्यूज को देते हैं, ठीक है। Now the factor are favorable for diffusion of CO2 in the opposite direction from the tissues to alveoli. Same चीज है। Now oxygen is transported mainly as oxyhemoglobin. ये हमने देखा कि 97% ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से बाइंड होती है। In the alveoli where the PO2 is higher, O2 get bound with the hemoglobin which is easily dissociated at the tissue level. ठीक है, where the PO2 is low and PCO2 H plus ion concentration is high. यहाँ पर ये बता रहा है कि जब ब्लड हीमोग्लोबिन जो ब्लड है जब वो लंग्स के पास होता है वहाँ पर सारा जो लंग्स के पास बहुत सारा ऑक्सीजन है, तो लंग्स पूरा ऑक्सीजन जो है वो किसको दे देता है, ब्लड को दे देता है। ब्लड में जितने भी हीमोग्लोबिन है वो दे दनादन दे दनादन दे दनादन पूरा जो है वो हीमोग्लोबिन से बाइंड होता जाता है। पर जब आप टिश्यूज़ के पास जाते हैं, there are n number of reasons जो हीमोग्लोबिन को बोलते हैं चल निकाल ऑक्सीजन अपना। तो टिश्यूज़ के पास क्या है, CO2 है, टिश्यूज़ के पास H प्लस है, टिश्यूज़ के पास पीएच कम हो गया, टिश्यूज़ के पास टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को निकाल कर ले ले, तू ही ले ले, टिश्यू को दे देता है और टिश्यू बदले में उसे CO2 दे देता है। Now carbon dioxide, nearly 70% carbon dioxide आप बाइकार्बोनेट फॉर्म में ट्रांसपोर्ट करते हैं HCO3- में with the help of enzyme carbonic anhydrase, ठीक है, ये भी पढ़ाया भी मैंने आपको। 25% आप ट्रांसपोर्ट करते हैं हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करके, वो भी कौन से पार्ट से, एमाइन फॉर्म से बाइंड करके, और बाकी वो परसेंट डिजोल्व फॉर्म में। In the tissue where the CO2 is high get bound with the blood, where alveoli where the CO2 is low and PO2 is high get removed from the blood. तो जब आप CO2 को लेकर जाते हैं लंग्स के पास, तो ब्लड में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो लंग्स के पास चला जाता है। लंग्स में O2 का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, जिसकी वजह से O2 ब्लड में आ जाता है, ठीक है। नाउ रेस्पिरेटरी रिदम जो है, जो सांस लेने की जो आ, क्या कहते हैं उसको, रिदम जो होती है, कितने बार लेना है, ज़्यादा लेना है, कम लेना है, वो रेस्पिरेटरी सेंटर से मेंटेन होती है, जो कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा के पास प्रेजेंट होता है। साथ ही साथ आपके ब्रेन में पॉन्स वेरोलाई के पास होता है एक सेंटर जिसका नाम है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो बताता है कि बंद करो, बहुत तेज सांस लेना बंद करो इसको, और बहुत तेज सांस लेना शुरू करो इसको। तो वो भी एक रेगुलेटरी पार्ट हो सकता है। ये अल्टर करते हैं रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म को, ठीक है बच्चों, समझ में आई बात। So this is all about the NCERT booty of respiratory uh, breathing and exchange of gases. इस चैप्टर के लिए कम से कम मैंने आपको 20-30 लेक्चर तो पढ़ाए होंगे, ज़्यादा ही पढ़ाए होंगे। इसको मैंने आपको पूरा समराइज करके एक वीडियो में पढ़ा दिया है, ठीक है। इस चैप्टर के लिए मैंने भरसक प्रयास किया है, भरसक मेहनत की है। मैंने इसके लिए बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हैं, इंडिविजुअल वीडियो अपलोड किए हैं। जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है, मैं ये चाहूँगी, मेरी ये गुजारिश है कि पहले आप उन वीडियोस को देखिए, ताकि इन लाइंस का मतलब आपको और ज़्यादा क्लियर हो सके। क्योंकि मैं अभी रिस्ट्रिक्ट कि मुझे यही पढ़ाना, क्योंकि मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर मैं नहीं पढ़ाती तो हो सकता है इसमें एक्सप्लेन करना शुरू कर देती। So this is all about the NCERT booty of breathing and exchange of gases. I hope you learned and enjoyed this very nice, very big video, but it is very important for your NEET, क्योंकि अगर आपको NCERT नहीं आती तो आपको कुछ नहीं आता, आपका जीवन बेकार है, ठीक, सीधी बात है ये। तो अगर आपको NCERT नहीं आती, आप जो है तो आप कूड़े में चले जाइए, क्योंकि जीवन का कोई अर्थ ही नहीं है। तो इसलिए मैं हर एक चैप्टर का NCERT आपको पढ़ा रही हूँ, ताकि एक एक चीज़ आपके दिमाग में घुस जाए और 11वीं कक्षा से जो भी सवाल आए वो कोई भी खाली ना जाए NEET में। So this is all about this In the next class I will tell you about the new chapter. I hope you learn and enjoyed the video. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और Next Video का इंतजार करिए। Thank you so much.